नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civilservices में। देखिए study for civilservices के साथ में तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा इंस्टाग्राम का अकाउंट, आप इसको जरूर पेज को फॉलो कर लीजिए। studyforcivil.services है ये, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये। और इसमें देखिए अगर आप यहाँ देखेंगे हाईलाइट्स में हम लोग यहाँ पे, अ, पूरा के पूरे पिक्स एक साथ दे देते हैं जो आप कभी भी देख सकते हैं। बाकी हमारे स्टोरी पे कई सारे हम यहाँ पे डेली डेली डालते रहते हैं। स्टोरी के लिए इस पे क्लिक करेंगे तो डेली की डेली स्टोरी रहेगी। स्टोरी लेकिन जो होती है वो 24 घंटे के लिए होती है, लेकिन हम उसको इसलिए हाईलाइट में कर देते हैं ताकि आप लोग जो है इसमें अगर एक साथ सारी किसी पीडीएफ की पिक्स देखना चाहें तो आप यहाँ देख सकते हैं।
दोस्तों, samiksha adhikari के प्री और मेंस एग्जामिनेशन में हिंदी के महत्व से आप सभी परिचित हैं, बताने की आवश्यकता नहीं है। और इसी महत्व को ध्यान में रखते हुए इससे पहले हमने पर्यायवाची, विलोम आदि शब्दों पर वीडियोस देख लिए। और इससे पीछे वाला इसका जो पूर्ववर्ती वीडियो था उसमें हमने विशेषण और विशेष्य को कवर किया है। और विशेषण और विशेष्य ऐसा टॉपिक होता है जिसमें कि हर अभ्यर्थी थोड़ी बहुत समस्या महसूस करता है, कम से कम उसे महसूस होती है। हो सकता है कुछ लोग ज़्यादा परेशान हो जाते हो, तो उन सारी परेशानियों को आप दूर कर सकते हैं सिर्फ वही वीडियो देखकर। उसमें बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट को क्लियर किया गया है। अगर आप वो पूरा देख लेंगे तो विशेषण और विशेष्य वाले प्रश्न आपसे गलत नहीं होंगे। तो कृपया उसे पहले देख लीजिएगा, उसके बाद तब इसे देखना शुरू करिएगा। चलिए देखें कि तद्भव और तत्सम असल में होते क्या है। वैसे तो आप इन शब्दों के बारे में जानते हैं, लेकिन असल परिभाषा अगर आपको पता होगी तो आप आराम से तद्भव और तत्सम की पहचान कर सकते हैं, क्योंकि आयोग अक्सर ऐसे प्रश्न देता है कि कुछ चार जोड़े दे देगा और कहेगा कि बताइए इसमें तद्भव तत्सम युग्म किसका सही है किसका गलत है, या चार शब्द दे देगा और उसमें से पूछेगा कि बताइए कौन सा तत्सम शब्द है और कौन सा तद्भव शब्द है। तो इस तरह की जो पहचानने वाली चीजें होती है ना, उसमें आप गलतियाँ नहीं करेंगे अगर आप परिभाषा से वाकिफ हैं तो। सीधा उठा के किसी भी विषय को रटना ही सबसे बड़ी मूर्खता होती है। पहले आपको उस विषय की आधारभूत जानकारी होनी चाहिए, यानी उसके बारे में थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। कॉमन सेंस वाले प्रश्नों को पूछने की प्रवृत्ति अभी पिछले कुछ वर्षों में ज्यादा बढ़ी है। ये शुरुआत यूपीएससी से हुई थी, यानी संघ लोक सेवा आयोग से। और संघ लोक सेवा आयोग के तो प्रश्न ऐसे होते हैं कि आपने चाहे जितनी एनसीईआरटीज घोल कर पी रखी हो, विजन आईएएस की बुकलेट्स चार्ट रखी हो, लेकिन उसके बावजूद ये सब अच्छे हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है, लेकिन उसके बावजूद अगर आप अपना कॉमन सेंस नहीं लगाते हैं तो आपके सारे प्रश्न गलत हो जाएँगे, इसकी पूरी गारंटी। ठीक, तो उस तरीके के प्रश्न अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग भी पूछ रहा है, इसलिए सतर्क हो जाइए। वो हिंदी में भी हो सकता है और होता है। ठीक, आप यूपीपीसीएस के पिछले साल वाले सी सैट के पेपर देख सकते हैं, उसमें आप हिंदी के बदलाव को साफ-साफ महसूस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और एक चीज और है, यहाँ थोड़ी लंबी बात इसलिए हो रही है क्योंकि कुछ चीजें आपको कहनी थी। समय अब ज्यादा मिल गया है, 5 दिसंबर को परीक्षा प्रस्तावित है अभी तक, मतलब कोरोना की जो स्थिति है उसको ध्यान में रखते हुए, तो इतना ज्यादा समय है कि आप नए सिरे से शुरू करके भी पढ़ सकते हैं। मतलब आपने अब तक कुछ नहीं, किताब तक नहीं खरीदी है तो आप कर सकते हैं। ठीक, वीडियोस देख डालिए और जीएस वाला अपना जो सेगमेंट है उसको अपने मटेरियल से कवर कर लीजिए। आत्मविश्वास नहीं खोना है, लगातार लगे रहना है और इस बात से भी निराश नहीं होना है कि हमने तो पूरा तैयार कर लिया था और बस प्रवेश पत्र डाउनलोड करने वाले थे, सूचना मिलने की देर थी, लेकिन तब तक सारी खटाई पड़ गई और परीक्षा टल गई। ऐसा कुछ नहीं है, परीक्षा टली है तो आपके पास मौका है, जितना चाहे उतना प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करने से किसने रोका है? जितनी बार आप अभ्यास करेंगे ना, रिवाइज करेंगे, उतनी बार आप कुछ नया सीखेंगे और जानकारी कभी बेकार नहीं जाती। और जो लोग नहीं पढ़े थे उनके लिए तो गोल्डन अपॉर्चुनिटी। तो चलिए देखते तद्भव शब्द का मतलब क्या होता है। तद्भव और तत्सम ये दो शब्द है ना, तो पहले तद्भव का मतलब समझिए। तद्भव का हम संधि विच्छेद कर देते हैं। जब कोई शब्द समझ में नहीं आता तो उसको तोड़ दीजिए, टुकड़ों में तोड़ दीजिए, वो समझ में आ जाएगा। जैसे बहुत बड़े बड़े जो मंत्र और श्लोक होते हैं उसमें संधि करके संस्कृत के शब्दों को इतना लंबा बना दिया जाता है कि देखकर घबराहट होने लगती है। कभी अगर आपको ऐसे शब्द देखने हो तो एक कॉमन सा बता रहे हैं, शिव तांडव स्त्रोत को उठा लीजिए। अब उसमें इतने लंबे लंबे सेंटेंस टाइप के जो शब्द हैं वो आपको दिखाई देंगे कि आपकी सांस फूलने लगेगी। उसका उच्चारण करना ऐसे बहुत टेढ़ा है, तो उसको आप टुकड़ों में बांटकर उसका उच्चारण करते हैं। उसका जो उच्चारण वाला पार्ट होता है उसको आप किसी वीडियोस के माध्यम से देख सकते हैं। उसमें आप देखेंगे कि अलग अलग शब्द के तौर पे उसे उच्चारित किया जा रहा है। तो संधि विच्छेद करना ही एकमात्र विकल्प है जिससे कि आप किसी चीज को समझ सकते हैं। यहाँ पर तद्भव का संधि विच्छेद किया गया है, तत् और भव। तत् का मतलब क्या होता है, इन दोनों शब्दों का अर्थ लेकिन आपको पता होना चाहिए, इतना इसमें जानकारी आवश्यक है। तत् का मतलब होता है उससे, ठीक, यहाँ के लिए तत् शब्द के भी कई अर्थ होते हैं, ऐसा नहीं कि ये सिर्फ एक अर्थ रखता है, लेकिन एक अर्थ होता है उससे, और भव का मतलब होता है उत्पन्न, ठीक, तो उससे उत्पन्न, और इसीलिए इसका यहाँ शाब्दिक अर्थ दिया हुआ है विकसित करना या उससे उत्पन्न करना। विकसित का मतलब क्या होता है, विकास कर रहे हैं आप किसी चीज का, यानी किसी मूल अवस्था से उसको विकसित करके किसी नई अवस्था में ले आ रहे हैं। जैसे देश हमारा विकसित हो रहा है, पहले की जो स्थिति थी उससे अब सुधर रहा है, सुधार लेते लेते अंत में विकासशील अवस्था से ये अंत में विकसित बन जाएगा। अभी विकसित हो रहा है, विकसित है नहीं। तो विकसित होने का मतलब है कि आपकी एक मूल अवस्था रही होगी जहां से आप शुरू किए होंगे, और अंत में आप विकास करते करते इस अवस्था में पहुंच गए हैं कि आप उससे बेहतर हो गए हैं, पहले वाले से बेहतर हो गए हैं, या पहले वाले से खराब भी हो सकते हैं। जैसे तद्भव क्या है, ये खराबी ही तो है। तो इस प्रकार की स्थितियां आप देखते हैं, विकसित करना या उससे उत्पन्न करना। तो ये इसका मतलब हुआ। अब इसमें ये कहा गया है कि वे शब्द जो संस्कृत से उत्पन्न हुए या विकसित हुए हैं, हिंदी का जन्म संस्कृत से हुआ है या आप जानते हैं, तो जो शब्द संस्कृत से उत्पन्न हुए हैं या विकसित हुए हैं, संस्कृत मूल के नहीं है, ध्यान दीजिएगा। तद्भव में ये होता है कि जो संस्कृत से उत्पन्न हुए हैं, उनका जन्म हुआ है लेकिन वो संस्कृत के हैं नहीं, तो इस प्रकार के जो शब्द हैं वो तद्भव कहलाते हैं। दूसरे शब्दों में जो शब्द या जो संस्कृत शब्द कुछ रूप परिवर्तन के साथ हिंदी की शब्दावली में आ गए हैं वे तद्भव कहलाते हैं। रूप परिवर्तन का भी वही मतलब है कि उसमें परिवर्तन हुआ है, अर्थात विकास का एक क्रम चला है और उसे नए जमाने के हिसाब से ढाल कर बोला जाता है। संस्कृत की जो पुरानी शैली है उसमें नहीं बोला जाता। तो इस प्रकार के जो शब्द हैं वो तद्भव कहलाते हैं। उन्हें हम अपनी सुविधा की दृष्टि से परिवर्तित कर चुके हैं। बोलते बोलते हमारे जो पूर्वज हैं उन्हें जबान ज्यादा टेढ़ी करनी पड़ती थी तो उसको अपने हिसाब से बोलने लगे, फिर उन्हीं शब्दों का प्रचलन हो गया।
अब देखिए, सच पूछिए सच पूछिए तो तद्भव शब्द ही हमारी अपनी पूंजी, क्योंकि संस्कृत के शब्द बहुत गिने चुने हैं जो कि संस्कृत हिंदी में ऐसे ही सीधे सीधे इस्तेमाल किए जाते हैं, या अगर किए भी जाते हैं तो अधिकतर जनता उन्हें बोल नहीं पाती। अगर आज के ज़माने में कोई शुद्ध संस्कृत निष्ठ खड़ी बोली हिंदी बोलने लगे तो लोगों को असुविधा होगी, लोग या तो उसकी हंसी उड़ाएंगे या उसे इग्नोर करके चले जाएंगे। और अभी कोई सरल शब्दों में भाषण देना शुरू कर दे, मतलब आम बोलचाल के शब्द हो, एकदम से गिरे हुए और सड़क छाप शब्दों की बात नहीं हो रही है, जो आम जनजीवन के शब्द हैं उन्हीं का इस्तेमाल करे और उन्हीं शब्दों में उन्हें बढ़िया तरीके से समझा दे किसी चीज़ को, तो बहुत सारी भीड़ इकट्ठी होगी उसकी बात को सुनने के लिए, है ना। ये होता है। तो यहाँ भी वही है, जैसे गौतम बुद्ध को आप देखिए, गौतम बुद्ध ने क्या किया, जो पुरानी क्लिष्ट भाषा थी उसको छोड़कर सरल आम जनजीवन की भाषा को अपनाया, और इसका परिणाम ये हुआ कि लोग उनकी बात को सुनने के लिए आते थे, भीड़ जुटाकर आते थे। तो वही चीज है, तद्भव शब्द हमारी अपनी पूंजी है और हिंदी की सभी क्रियाएं, सर्वनाम, बहुत सी संज्ञाएं, विशेषण और क्रिया विशेषण, ये सब तद्भव शब्द हैं। मतलब ये जितनी भी चीजों को हम व्याकरण में अभी देखते हैं, वर्तमान समय में देखते हैं, वो तद्भव से ही निकली। जैसे अग्नि, वर्षा, सलोक, किशुन, कृपा, कृपा मतलब कृपा जो होता है, इस प्रकार से आदि तद्भव शब्द है। डॉक्टर उदय नारायण तिवारी ने जो तद्भव शब्द है इनको हिंदी का मेरुदंड कहा है। क्यों मेरुदंड कहा है? ये किसी एक विद्वान या किसी एक लेखक की कहनी नहीं है, इसको आप ऐसे भी महसूस कर सकते हैं। संस्कृत से हिंदी निकली है, संस्कृत भाषा से ही हिंदी का जन्म हुआ है, तो संस्कृत जो है वो क्या है, एक तरह से तत्सम है। संस्कृत को अगर आप समझें तो वो तत्सम रूप है और हिंदी उसी का तो तद्भव है। संस्कृत से ही निकली हुई चीज है और उसी का तद्भव रूप है हिंदी, मतलब उसी के शब्दों को सरल रूप में ढालकर हम अपने तरीके से इस्तेमाल करने लगे तो उस शब्द माला का एक व्याकरण तैयार हो गया और वही व्याकरण जो है वो हिंदी व्याकरण कहलाया, उसका शब्दकोश बन गया। ऐसे ही तो भाषा बनती है। तो इसका मतलब क्या है कि संस्कृत का ही तद्भव रूप जो है वो हिंदी है। तो जब हिंदी खुद ही तद्भव है तो वो मेरुदंड तो रहेगी, मतलब उसमें जो तद्भव शब्द है वो उसके मेरुदंड अर्थात उसकी रीढ़ की हड्डी रहेंगे। तो हम सीधे सीधे कहें कि जो तद्भव शब्द है वो हिंदी के लिए बैकबोन का काम करते हैं। अब तत्सम का मतलब क्या होता है वो भी देख लेते हैं। तो देखिए तत्सम मतलब जैसे पीछे हमने तद्भव को डिवाइड किया था वैसे इसको भी कर लीजिए, तत् प्लस सम। तत् मतलब उसके या उसके जैसा, सम मतलब समान, सम का अर्थ क्या होता है समान, तो उसके समान अर्थात जहां से लिया था वैसा ही। तो संस्कृत से निकले शब्द वैसे ही आकर हिंदी में बैठ गए हैं, उनका रूप जरा जरा भी परिवर्तित नहीं हुआ है या जैसे थे वैसे ही हैं, तो उनको कहेंगे तत्सम। मतलब वो मूल रूप से संस्कृत के शब्द हैं, मोटे तौर पे आप ऐसे समझिए। जैसे अग्नि, वर्षा, श्लोक, कृष्ण, कृपा। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा ये जो है ना, यहाँ पे गड़बड़ हो गया है। तत्सम शब्दों के बारे में कहा जा रहा था, तो तत्सम में अग्नि, वर्षा, श्लोक, कृष्ण, कृपा आदि को आप देख रहे हैं और यहाँ पर अग्नि नहीं है, यहाँ पर आग होना चाहिए था, यहाँ अग्नि बोल दिया गया ना, इसको सुधार लीजिएगा। अग्नि तो तत्सम है ना, वो संस्कृत का ही शब्द है, उसको सीधा सीधा हमने हिंदी में ले आ दिया है। यहाँ पर होना चाहिए था आग और यहाँ पर अग्नि, इस प्रकार से। या कुछ लोग अगिन भी कहते हैं, अगिन भी कहते हैं, आगी भी कहते हैं। गांव में बोलने के बहुत सारे तरीके होते हैं, तो वो सब क्या है, तद्भव है। फिलहाल अग्नि, वर्षा, श्लोक, कृष्ण कृपा, इस प्रकार के जो शब्द हैं, कृष्ण का अर्थ होता है काला, ठीक, तो ये सब तत्सम शब्द हैं। तत्सम शब्द के भी प्रकार होते हैं, इसमें भी शाखाएं होती हैं। एक तो परंपरागत होते हैं। परंपरागत का मतलब है कि जैसे थे संस्कृत में जैसे थे वैसे ही उठाकर रख दिया, वो हमारी परंपरा से आए हुए हैं, उसमें जरा भी परिवर्तन नहीं। और दूसरे ऐसे होते हैं जो बनाए जाते हैं, बाद में भी कुछ तत्सम शब्दों को गढ़ लिया गया। मनुष्य जो है ना वो सीधे तरीके से काम करने वाला जीव है नहीं, उसको हमेशा अच्छाइयाँ या जो सीधा तरीका होता है वो पसंद नहीं आता, उसे कुछ रस चाहिए होता है, कुछ थोड़ा एडवेंचर चाहिए होता है। तो भाषा में भी वो एडवेंचर की खोज करता है, यानी रोमांच उसे चाहिए होता है, ठीक। तो सीधे साधे शब्द जो तद्भव के चल रहे थे उनसे काम नहीं चला तो मजा नहीं आ रहा है, थोड़ा सा तत्सम इसमें मिला देते हैं। तो तत्सम जब कम पढ़ने लगे तो मनुष्य ने खुद इजाद कर लिया। जो बड़े बड़े विद्वान होते हैं ना, जिन्हें पोथियां पढ़ने का शौक होता है, वो कुछ तत्सम शब्दों को अपनी ओर से इजाद कर लेते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे बंदूक, अब ये जो है ये विदेशी शब्द है, ठीक, बंदूक अपने देश में आई भी नहीं थी, ये बाहर वालों ने ले आई। बारूद और बंदूक का प्रचलन ये बाहर वालों ने किया है, किसने किया है वो आप जानते हैं, इतिहास आपने बांचा है, ठीक। तो बंदूक को भुशुंडी का नाम दे दिया। आप बताइए, ये संस्कृत का शब्द तो है नहीं, संस्कृत का शब्द है लेकिन उस जमाने में बंदूक होती थी नहीं होती थी, तो ये भुशुंडी शब्द किसी दूसरे अर्थ में इस्तेमाल होता था। लेकिन यहाँ पर बंदूक के अर्थ में इन महान विद्वानों ने जो बाद वाले किताबी पढ़वैया हैं इन्होंने इजाद कर लिया। तो ऐसे कुछ गढ़े गए शब्द हैं, तो इसीलिए कहा गया है कि निर्मित तत्सम शब्द ये बनाए गए, और कुछ जो है वो परंपरागत है जो कि मूल तत्सम कहे जा सकते हैं, जो कि संस्कृत से सीधे सीधे अवतरित हो गए। अब इसके बाद इनमें परिभाषा के तौर पे भी देख लीजिए। तो यहाँ ये कहा गया है कि जो शब्द सरल भाषा में आप समझ ही चुके हैं कि दोनों के बीच का अंतर क्या होता है, यहाँ वही इसकी परिभाषा है। जो शब्द संस्कृत वांग्मय उपलब्ध है परंपरागत तत्सम शब्द कहलाते हैं। वांग्मय का मतलब वही है, भाषा मूल से उत्पन्न है ना, मतलब संस्कृत के शब्द हैं उनको सीधा सीधा जैसे थे पुराने जमाने में या पुराने समय में उसको सीधा उठाकर हिंदी में घुसा दिया गया और आज वो हमारे हिंदी शब्दकोश का हिस्सा है। ऐसे जो शब्द हैं उनको परंपरागत तत्सम शब्द कहेंगे। और जो निर्मित होते हैं उनको बनाया जाता है, सीधी बात है। यहाँ कहा गया कि जो शब्द नए विचारों और व्यापारों की अभिव्यक्ति करने के लिए संस्कृत के व्याकरण के अनुसार समय समय पर बना लिए जाते हैं, ऐसा नहीं है कि उनको एकदम से अपने नए नियम से बना लिया जाता है। नियम वही व्याकरण वाले ही इस्तेमाल किए जाते हैं, वही जो पाणिनि का व्याकरण है और अष्टाध्यायी है वहीं से नियम निकालकर ये जो नए शब्द हैं इनका इजाद किया जाता है। लेकिन ये बाद में बनाए गए, ये हमारे पूर्वजों ने या हमारे जो पुराने जमाने के व्याकरण व्याकरणाचार्य होते थे, आचार्य होते थे बड़े बड़े, उन्होंने नहीं बनाए, ये हम लोगों जैसे जो विद्वान हैं उन्होंने बनाए, ठीक है। अब इसके बाद देखिए, आज भी अनेक साहित्यकारों, जैसे कि छायावादी युग और उसके बाद के जो कवि हैं, विचारकों, विद्वानों द्वारा आवश्यकता अनुसार तत्सम शब्दों का निर्माण किया जाता है। उदाहरण के तौर पे जयशंकर प्रसाद, छायावादी युग के मतलब ये मूर्तिमान शिखर थे, आप जानते हैं। तो इनकी जरा कविताओं और रचनाओं को देखिए, बहुत सारे शब्द तो संस्कृत के हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, मतलब ये संस्कृत निष्ठ जो खड़ी बोली है उसी का इस्तेमाल करते थे। आप इनके उपन्यास को पढ़ लीजिए, कहानियों को पढ़ लीजिए या कविताओं को पढ़ लीजिए, हर जगह आपको संस्कृत भाषा के बहुत सारे बहुतेरे शब्द दिखाई देंगे। इसीलिए प्रसाद की कविताओं को रहस्यवाद जो उनका है उसको समझना और ज्यादा दुरूह हो जाता है। ठीक, हालांकि कामायनी में बहुत ज्यादा संस्कृत नहीं, लेकिन है उसमें भी। ठीक, तो इसमें आप देखते हैं कि छायावादी युग के और बाद वाले जो कवि हैं उनमें ये शौक जैसा निकल पड़ता है, मतलब एक शौकिया उनके अंदर ढर्रा निकल जाता है कि हम ईजाद करेंगे, अपनी तरफ से ईजाद करके उसको अपनी जो रचना है उसमें डालेंगे ताकि हम और बेहतर कर सकें। तो ये जयशंकर प्रसाद की जो रचना है उसमें आप देखेंगे कि हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, तो अब ये जो शब्द है ये तो मूल संस्कृत के हैं, हिमाद्रि मतलब हिमालय की बात हो रही है, लेकिन उन्होंने एक शब्द गढ़ा सुवाड वाग्नि। अब सुवाड वाग्नि जैसा शब्द जो है ये संस्कृत में है ही नहीं। अराति सैन्य सिंधु में सुवाड वाग्नि से जलो प्रवीर हो जई बनो बढ़े चलो बढ़े चलो, तो सुवाड वाग्नि शब्द ये संस्कृत में ऐसे नहीं था, तत्सम के रूप में नहीं था, शब्दकोश इससे पहले इसको एक्सेप्ट नहीं करता था, लेकिन प्रसाद ने इस्तेमाल किया, उनकी महिमा बहुत बड़ी थी इसलिए घुस गया शब्दकोश में और तब से चल रहा है। सुवाड वाग्नि का मतलब ये होता है कि समुद्र में लगी हुई आग, ठीक, तो ये गढ़ा हुआ शब्द है। चलिए देखते हैं, अब यहाँ पर और भी चीजें कही गई हैं, जैसे आ, हिंदी में कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो कि वास्तव में तद्भव होने पर भी देखने में तत्सम मालूम होते हैं, होते हैं तद्भव, लेकिन बड़े बाहर से दिखावा पसंद होते हैं, बढ़िया बढ़िया कपड़ा पहन लेते हैं तो लगता है कि तत्सम है, इसलिए बहुत से लोग उन्हें भूल से तत्सम समझ लेते हैं, बेचारे व्याकरण का बहुत फर्क नहीं जानते और हमारे और आपके जैसे यहाँ बैठकर वीडियो बना नहीं रहे होते हैं और ना वीडियो देख रहे होते हैं, उनके पास ऐसी जानकारियां नहीं होती हैं, तो वो क्या करते हैं, सोचते हैं कि भैया ये तो बड़ा कठिन दिखाई दे रहा है, बड़ा शुद्ध दिखाई दे रहा है, तो ये तत्सम हो जाएगा। ऐसा जैसे निराशा, अब निराशा, यहाँ कुछ लोगों ने ये ट्रिक बनाई हुई है कि लास्ट में अगर अगर बड़ा श आता है, बड़ा श आए या मूर्धन्य श आए, इस प्रकार से जो श वाले इस्तेमाल होते हैं, या ये आ जाए ये वाला, तो इस तरह के जो शब्द है ना ये तत्सम में इस्तेमाल होते हैं। ये ट्रिक हमेशा काम नहीं देती, इसीलिए हिंदी को कभी भी ट्रिक से मत पढ़िएगा क्योंकि धोखा दे सकती। ये कोई लेखपाल का एग्जाम नहीं है, समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में हिंदी अच्छे लेवल की पूछी जाती है, तो ऐसी कंडीशन में आपको जो शब्द है उन पर नहीं जाना है, उसका जो मूल नियम है वो समझना है। तो कुल मिलाकर यह है कि सिर्फ आप गेस करके नहीं पकड़ सकते। अब यहाँ देखने में निराशा में आप वही वाली ट्रिक लगाएंगे कि ये बड़ा श आया है तो इसका मतलब है कि ये शुद्ध तत्सम है, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन ये संस्कृत का शब्द नहीं है। ठीक, यहाँ पर हिंदी का निर उपसर्ग इसमें जोड़ दिया गया है, हिंदी का निर उपसर्ग इसमें जोड़ दिया गया है और आशा जो है वो संस्कृत का शब्द है। अब इसको बना दिया गया निराशा।
तो आशा ठीक है, बेशक संस्कृत का शब्द है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अब आशा तो रहा नहीं, उसमें आपने उपसर्ग जोड़ डाला है, तो इसके बाद ये बन गया तत्सम, माफ कीजिएगा तद्भव। ये तद, तद्भव रूप में आ गया क्योंकि इसमें जो उपसर्ग जुड़ा है वो इसमें विकार पैदा करता है, विकार उत्पन्न करने का काम करता है। ठीक, तो इसमें आप देख रहे हैं और तद्भव शब्द के तौर पे इसीलिए हम निराशा को देखते हैं क्योंकि इसमें निर उपसर्ग, उपसर्ग लगा हुआ है और निर जो है वो हिंदी का है, तत्सम तो है नहीं, संस्कृत का नहीं है। विभिन्न प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं में तत्सम शब्दों के तत्सम रूप लिखने को आते हैं, तद्भव शब्दों के तत्सम रूप लिखने को आते हैं। अतः छात्रों की सुविधा, सुविधा के हिसाब से यहाँ पर सूची दी जा रही है, तो ये लंबी चौड़ी बात है। कुल मिलाकर आप नीचे आप एक बड़ी वाली लिस्ट देखने वाले हैं और उसमें बहुत सारे शब्दों को देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये देखिए, मजा आया, ये बड़ी सी लिस्ट है, अभी और नीचे लंबी है, तो अब शुरू हो जाइए। देखिए, असीस, असीस क्या है? ये तद्भव है। हम एक काम करेंगे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ना ये गजेंद्र तक पूरा कंप्लीट करेंगे, उसके बाद इधर वाले कॉलम को पकड़ेंगे, फिर इसके बाद जो ये तीसरा कॉलम बना है इसको पकड़ेंगे, ऐसे करेंगे। तो असीस का आशीष होता है। यहाँ पर आपका वो जो मेथड है ना, मतलब समोसा वाला स जो है वो मूर्धन्य श में कन्वर्ट हो गया है, तो ये तत्सम बन गया, ये वाला काम कर रहा है। तो ऐसे कई जगह काम भी करता है, लेकिन कहीं कहीं धोखा दे जाता है। तो देखिए, अभी असीस से आशीष, आशीष जो है वो तद्भव शब्द है, आशीष उसका तद्भव, तत्सम है। इसके बाद आप कल से कल्ले, कल को कल्ले कहते हैं। इसके बाद तुम का त्वम होता है, संस्कृत शब्द है त्वम, और उसी का जो तद्भव है वो तुम होता है। सुई को सूची, सूची और सूचिका भी कहते हैं, लेकिन असल में सूचिका कहते हैं। सूची जो है वो दूसरा शब्द हो जाएगा, उसका अर्थ दूसरा हो जाएगा, सूचिका कहते हैं, उसको ध्यान रखिएगा। साढ़ू, साढ़ू कौन होते हैं बताइए? तो यहाँ पर साढ़ू किसको कहा जाता है? जो दो बहनें होती हैं उनके पति जो है वो आपस में साढ़ू भाई होते हैं, और ये जो साढ़ू भाई होते हैं, और आ, मतलब यहाँ अगर देखा जाए तो जो पत्नी की बहन होती है उसको साली कहते हैं। तो इस प्रकार से अब यहाँ श्याली वोढर या श्याली वाट, ये जो शब्द है ये इस्तेमाल होता है। श्याली वोढर भी कहा जाता है, श्याली वाट भी कहा जाता है। अक्सर जो शब्द इस्तेमाल होता है वो श्याली वाट। भिगोना का अपुयंज, यहाँ आप देख रहे हैं, भिगोने को, भिगोना मतलब क्या, ये तद्भव है, उसका अपुयंज होता है। अब एकदम से अलग शब्द है ये, यहाँ पर कोई भी आपकी जो श और श वाली विद्या है वो काम नहीं करेगी। इसके बाद कहार का स्कंद भार है, अब ये कॉमन सेंस वाला है। कहार मतलब क्या, कहार जो थे वो कंधे पर डोली ढोने का काम करते थे। आजकल वो प्रचलन खत्म हो गया है। पहले के समय में गाड़ियां नहीं होती थी कि दुल्हन की विदाई करनी है तो बढ़िया गुलाब और मोगरा लगवा के एक कार भिजवा दीजिए या बोलेरो में चढ़वा के लेते आइए, ऐसे नहीं होता था। या हवाई जहाज का टिकट बुक करवा दीजिए। पहले के समय में लड़कियां डोली में चढ़कर आती थी, या कोई अशक्त आदमी होता था जो पैदल नहीं चल सकता था उसको भी डोली में लाद कर एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाया जाता था, ये काम होता था। और डोली को चलाने वाले लोग कौन होते थे, वो कहार होते थे, मतलब उसमें डंडे लगे होते थे तो उसको अपने कंधे पर रखकर वो लोग उठाते थे और बड़ी मेहनत का काम होता था। डोली का बोझ प्लस उस आदमी का बोझ, ये सब ढोते हुए वो लंबी दूरी तय करते थे और रास्ते में कई सारे जो पड़ाव है, मतलब हाल्ट जिसे कहा जाता है, वो भी लेते थे। तो इनको कहा जाता था स्कंद भार। स्कंद मतलब होता है कंधा और भार मतलब उस पर रखा हुआ वजन, तो कंधे पर इनके वजन होता था। इसके बाद आकांक्षी का आकांक्षिन हो जाएगा, मतलब आकांक्षिन जो है वो तत्सम है।
खान का खनी, खान मतलब वही खनन का कार्य जहाँ से होता है तो उसका खनी। इसके बाद खिड़की का खट्टिका, खिड़की जो शब्द है इसका खट्टिका। इसके बाद माखन का माक्षण, बाग का वलगा। बाग मतलब वो बगीचे वाला बाग नहीं है, ये जो लगाम होती है ना घोड़े की, उसको कहते हैं बाग, कहते हैं बाग नहीं अड़ रही है। तो बाग नहीं अड़ रही है मतलब लगाम उस पर ठहर ही नहीं रही है, वो इतना ज्यादा उत्तेजित हो गया है, उसी को कहते हैं शुद्ध संस्कृत में वलगा, घोड़े की वलगा थामो और रथ को आगे ले चलो, ऐसे। इसके बाद मक्खन का मृक्षण, मक्खन का मृक्षण, माखन शब्द और जो मक्खन शब्द है होता तो एक ही चीज है, दोनों में कोई फर्क नहीं है, लेकिन यहाँ उच्चारण तो अलग अलग है ना, माखन का उच्चारण अलग है, मक्खन का उच्चारण अलग है। तो मक्खन शब्द जो है ये मृक्षण से निकला हुआ है, जबकि माखन शब्द जो है वो माक्षण से निकला हुआ है। और शुद्ध क्या होता है दोनों में, माक्षण शुद्ध होता है या मृक्षण होता है, तो अगर इसमें से चुनने की नौबत आए तो मृक्षण होता है, ठीक ऐसा। इसके बाद अंगारा का अंगार होता है, असल में आग का अंगारा तो असल में अंगार होता है, और इसमें जो इस्तेमाल होने वाला शब्द है उसे आप ध्यान से देखिए, ये है अंग्या पढ़ जाता है इसे, क ख ग घ अंग्या, इस प्रकार से। तो ये लास्ट वाला जो पांचवा वर्ण है उसको हम लोग अंग्या कहते हैं, ये ड नहीं है, यहाँ पे एक बिंदु लगा हुआ है, तो वो वाला अंग्या यहाँ पर इस्तेमाल हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। इसके बाद ये सब जो चीजें आपको ध्यान दिलवाई जा रही है ना, ये काम देंगी अभी जब वर्तनी शुद्धि आप पढ़ेंगे तो उसमें कहाँ पर कौन सा शब्द कौन सी मात्रा इस्तेमाल करनी है, बहुत ध्यान से देखना होता है। अच्छा, इसके बाद ढीठ को देखिए, तो ढीठ ये आप देख रहे हैं, धृष्ट, इसका शुद्ध होता है धृष्ट। पीठी का पिष्टिका होता है, पीठी मतलब जैसे कोई चीज है, उड़द है, उसको आप ऐसे मुट्ठी बनाकर उसकी एक बॉल तैयार करके और उसकी किसी चीज में डाल दीजिए और वो सख्त हो जाए, मतलब उबलने के बाद उसमें सख्त हो जाए, तो ऐसी चीज को पीठी कहा जाता है। इस प्रकार का होता है, उसको छाना नहीं जाता है बल्कि उबाल दिया जाता है। तो उबालने की वजह से उसकी जो बाहरी लेयर होती है वो कड़ी हो जाती है, अंदर से वो सख्त हो जाती है, तो उसको पिष्टिका कहते हैं, ठीक, पिष्टिका। इसके बाद माँ का मात होता है, मातृ लोग पढ़ते हैं लेकिन असल में संस्कृत का शब्द है मात, वहीं से बना है माते, माते और मातृ, और वहीं से फिर और शॉर्ट हमने कर दिया तो माँ बुलाते हैं, और आजकल तो मॉम और मम्मी बन गई हैं इस प्रकार से। इसके बाद चलते हैं आगे, तो यहाँ गयंद आप देख रहे हैं, गयंद नहीं होता बल्कि गजेंद्र होता है। गयंद जो है वो तद्भव शब्द है और गजेंद्र मतलब तत्सम इसका। यहाँ तक हमने देखा। अब इधर चले आते हैं, ओला का उपल होता है, ओला सिर मुड़ाते ही ओले पड़े तो वो वाला ओला, उसका उपल होता है। गाजर का गर्जर होता है, गार्जर नहीं होता है, गर्जर होता है। गार्जर आ की मात्रा मत लगाइएगा नहीं तो वर्तनी गलत हो जाएगी। इसके बाद फांसी का फंदिका नहीं होता है बल्कि पाशिका होता है। कुछ लोग फंदिका समझते हैं, फंदिका अगर विकल्प में है तो कतई इसको भूल कर भी मत चुनिएगा, फंदिका नहीं पाशिका, पाश, फांस से पाश और पाश से पाशिका। इसके बाद मुदरी, मुदरी यानी अंगूठी, तो इसका मुद्रिका हो जाएगा। सरसों का सरसप होता है, सरसप में भी जो श है वो मूर्धन्य श है, ये वाला। इसके बाद जीरा, जीरा का जीरक होता है, जीरा एक मसाले में इस्तेमाल किया जाने वाला पदार्थ है। आरती का आरार्तिक होता है, ईंट का इष्टिका होता है, इसी का नहीं होता है, इसी का तो खुद तद्भव है, इसको छोड़ दीजिए, इष्टिका होता है। इसके बाद खड़ाऊ का काष्ठ पाई नहीं होता, बल्कि काष्ठ पादु होता है। यहाँ कुछ शब्द जो है ना वो थोड़े त्रुटिपूर्ण है, तो उनको मैं बताती चलूंगी। देखिए, काष्ठ पादु होता है मतलब ये चमड़ लकड़ी के पैर होते हैं, तो खड़ा खड़ाऊ आपने देखा है, लोग पहनते हैं, उसमें ऐसे एक खूंटा लगा होता है जिसको कि अंगूठा और जो आपकी मध्यमा उंगली होती है उससे पकड़ कर रखना पड़ता है, इस प्रकार से। और उसके बाद ये वाला जो है, मतलब यहाँ पे आप उसको पकड़ कर रखते हैं, चलने में बड़ी दिक्कत होती है, उसमें और कहीं सपोर्ट नहीं बना होता है, खड़ाऊ की विशेषता होती है, उसमें एक लकड़ी का ठूंठ होता है, उसी को आपको अंगूठे से पकड़ कर ऐसे रखना पड़ता है। तो अभ्यास नहीं रहेगा तो आप दो मिनट बाद ही गिर जाएंगे, ऐसे होता है। वो हील पहन के चलने से भी ज़्यादा कठिन होता है। तो पहले के लोग वही धारण करते थे, चमड़े के चप्पल या रेगजीन के चप्पल, रबर के चप्पल, ये सब ईजाद नहीं हुए थे। अच्छा, अब इसके बाद देखिए यहाँ केचुआ, तो उसको काष्ठ पादु कहते हैं, ध्यान दीजिएगा, पादु मतलब पैर और काष्ठ मतलब लकड़ी, तो लकड़ी के पैर। इसके बाद केचुआ का किंचलिक होता है, यहाँ आप देखिए केचुआ का किंचलिक होता है। गिरगिट का क्या होता है, गलगति होता है। अब कुछ जो है यहाँ पे थोड़े से कॉमन सेंस वाले शब्द हैं। गिरगिट को आप ध्यान से देखिए, वो गर्दन हिलाता रहता है, गर्दन उसकी हिलाने की आदत होती है, या तो एकदम बिल्कुल सुस्त की तरह से पड़ा रहेगा जैसे कुछ जानता ही नहीं हो, और नहीं तो शुरू होगा तो गर्दन हिलाने लगेगा, वो उसकी क्रिया है। तो इसीलिए उसको गलगति कहा जाता है, यानी गले में उसकी हमेशा गति होती रहती है, तो इसीलिए उसका जो तत्सम है उसे जानिए। इसके बाद मोती का मुक्ता और मौक्तिक दोनों होता है, ये यूपी पीसीएस में, मतलब जो पीसीएस का प्रीलिम्स होता है उसमें सी साइड में पूछा जा चुका है। इसके बाद देखिए कैंची, कैंची का कर्तरी होता है, कर्तन करने वाली अर्थात काटने वाली। खपरा का खरपर होता है, ठीक, यहाँ आप देख रहे हैं। खेती का क्षेत्रिक होता है, पंसारी का पर्णशालिक होता है, फिटकिरी का स्फटिक होता है, माई का मातृ होता है। माँ शब्द है तो उसका मात होगा, लेकिन माई अगर लिखा है तो उसको पहले और सुधारिए, मातृ कर दीजिए। ठाकुर का ठक्कुर होता है, ठाकुर का ठक्कुर होता है, ये तत्सम है, और ठाकुर जो है वो तद्भव है। काजल का कज्जल होता है, जामुन का जम्बू होता है, जम्बुल नहीं होता है बल्कि जम्बू होता है। इसके बाद सौरी, सौरी का प्रसूति गृह होता है, ठीक। इसके बाद दीठी, दीठ या दीठ आप कह सकते हैं, तो दृष्टि। मच्छर का मशक होता है, मशक और गांव में मसा बोलते हैं, कहते हैं मसा बहुत लग रहे हैं। इसके बाद नीचे कटहल लिखा हुआ है, कटहल को कंठफल कहते हैं, क्षुद्र पनस भी कहा जाता है। इसका जो शुद्ध संस्कृत है ना उसमें क्षुद्र पनस भी कहते हैं, लेकिन यहाँ ध्यान दीजिएगा ये कंठफल यानी कटहल का जो तत्सम रूप है उसे आप देख रहे हैं। इसके बाद अजवाइन का यवनिका होता है, यहाँ आप देख रहे हैं यवनिका। इसके बाद उपभोक्ता, उपभोक्ता का उपभोक्त्री होता है, उपभोक्त्री होता है, ये तत्सम है। खिचड़ी का कृसर होता है, चमगादड़ का चर्म चटक होता है, चर्म चटक होता है, अच्छे अच्छे हैं याद हो जाएंगे। कपास का कपोस होता है, दुपट्टा का द्विपट होता है, दो पट वाला। ओस का अवश्याय होता है, दीठ का दृष्टि आप देख ही चुके हैं, पूंजी का पुंज होता है, मदारी का मंत्रकारी होता है, रैन का रजनी होता है यानी रात्रि, दाम का दम द्रम होता है, दाम का द्रम होता है, ये उच्चारण है इसका, ध्यान से आपको देखना है। इसके बाद अब वापस नीचे चलते हैं, यहां से हम देखते हैं नस से, यहां से, ठीक, अब फिर यहां तक देखेंगे, नस से नस्य, बीड़ी का बीटक होता है, चूल्हा का चुल्ली होता है, ठीक। इसके बाद यहाँ देखिए कुछ कुछ का किंचित होता है, बहेड़ा का विभीतकी होता है, गीध या गिद्ध जो होता है इसका गृद्ध होता है, गृद्ध जो है वो शुद्ध तत्सम शब्द है। इसके बाद भाप का वाष्प है, मौलश्री का बकुलश्री है, ठीक। मौलश्री वैसे देखिए एक मिनट, इसमें मौलश्री जो है वो खुद तत्सम शब्द है, बकुलश्री वो दूसरी बात हो जाएगी, बकुल जो है वो पलाश को कहा जाता है, तो ये पलाश के वृक्ष का हो जाएगा। और मौलश्री जो है वो रोजवुड को कहा जाता है, जो कि एक उष्णकटिबंधीय जो सदाबहार वन होते हैं वहां उगने वाला पौधा होता है, वृक्ष होता है बड़ा, बड़े आकार का, तो वो रोजवुड का पेड़ है। दोनों दो चीज है, तो ये एक दूसरे के तद्भव तत्सम नहीं हो सकते हैं, इसको हटा लीजिएगा, मौलश्री का बकुलश्री नहीं होगा। इसके बाद नीचे देखिए यहाँ पे धतूरा है, तो इसको धरतूर कहा जाता है, रुआ का रोम होता है, रुआ का रोम होता है, बोना का वपन होता है, मतलब किसी चीज को बो रहे हैं, बीज बो रहे हैं तो वो वपन कर रहे हैं। बूटी का वृत्तिक होता है और दालचीनी का दारूचीनी होता है। इस प्रकार से आप देख रहे हैं, दालचीनी एक मसाला है, लकड़ी लकड़ी होती है, काफी अच्छी होती है महक उसकी, तो वो दारूचीनी। इसके बाद ठाकुर का ठाकुर आप देख ही चुके हैं, दृक का दृक होता है, यहाँ अलग अलग दिया हुआ है। थाना का स्थानक होता है, मक्खन का मृक्षण, घुघची का, घुघची क्या है, ये गुंजा कहलाती है। अब देखिए घुघची एक प्रकार की लता होती है, लंबी लता होती है, उसमें पत्ते ऐसे ऐसे होते हैं, मतलब तीन आकृति वाले पत्ते होते हैं और ऐसे गुच्छे में छोटा छोटा दाना लगा होता है, मतलब वो अंगूर के आकार का तो नहीं होता है लेकिन गोल गोल साइज का होता है, काली मिर्च के बराबर उसकी साइज होती है, आकार होता है और गुच्छे में लगता है और जब पक जाता है तो एकदम लाल हो जाता है, अंगारे जैसा लाल हो जाता है, उसको गुंजा कहा जाता है, उस लता को गुंजा कहा जाता है और गांव में घुघची बोलते हैं, ठीक। इसके बाद आला, आला नहीं है ये ओला है असल में, ये वाला उपल आप देख चुके हैं। कौन का कापुना होता है, ठीक। सोंठ का शुष्ठिका, शुंठी और शुंठिका ये सभी होता है। इसके बाद महंगा का महार्घ होता है, करेला का कंडुर, कार वेल्ली, इसके अलावा तोयवल्ली इस प्रकार से होता है। कारुवेल्ली होता है, कारवेल्ली नहीं होता है बल्कि कारुवेल्ली होता है, यानी कड़वी लता, वेल्ली मतलब वेल यानी लता और कारू मतलब कड़वी, कंडूर भी कहते हैं। इसके बाद लड़का का लड़का होता है, लड़का नहीं होता है बल्कि लड़का होता है। धुआं का धूम होता है, धूम्र होता है असल में। कूड़ा का कूट होता है, अनाज का अनाद्य होता है। इसके बाद अब चले आते हैं इधर, तो दाम का आप देख रहे थे द्रम लिखा हुआ था, उसके बाद डाह का दाह होता है, यहाँ देखिएगा। इसके बाद हड़ताल का हट्टताल होता है, मक्खन का मंथज होता है, मक्खन का मृक्षण भी होता है, मंथज भी होता है। अब ये सब यहाँ जो कई दिया हुआ है ना, एक ही शब्द के कई सारे तत्सम, तो ये इस बात पर डिपेंड करेगा कि वहां विकल्प में कौन सा शब्द है, और यकीन मानिए कि दोनों शब्द एक साथ विकल्प में नहीं रहेंगे। यहाँ जितने आप पढ़ रहे हैं ना उसमें से कोई एक विकल्प में आपको मिलेगा और वही वाला आपको चुनना होगा। तो इस प्रकार की आपको सुविधा रहे ऐसे करके यहाँ दिया हुआ है। तो मक्खन का मंथज हो जाएगा, यानी जो मंथ मथने से उत्पन्न हो, मंथज, ज मतलब जन्मा हुआ और मंथन करने से जन्मा हुआ। इसके बाद घूंघट का अवगुंठन होता है, गुंठन भी कह सकते हैं। खेत का क्षेत्र क्यों या किस लिए के लिए किमर्थम का इस्तेमाल करते हैं। लोमड़ी को लोमशा कहा जाता है, पारा का पारद होता है, हार का हारी होता है, मसान का शमशान होता है, दूल्हा का दुर्लभ होता है। कुछ लोग यहाँ आश्चर्य करते हैं, दुर्लभ शब्द होता है क्योंकि पहले के जमाने में दूल्हा खोजने में लड़की के पिता की बहुत परेशानी उसको हो जाती थी, मतलब वो खोजते खोजते परेशान हो जाता था अपनी बेटी के लिए अच्छा घर। आज के समय की तरह जमाना नहीं था।
महिलाओं की उतनी इज़्ज़त नहीं होती थी और लड़कियाँ उतनी आत्मनिर्भर नहीं होती थी। उनके अंदर आत्मनिर्भरता का अभाव होता था और इसके पीछे उनका परिवार गुनाहगार होता था, जो कि उनके हाथ पैर बाँध कर रखता था। उन्हें सिर्फ़ घरेलू काम करने की मशीन बनाया जाता था। बच्चे मतलब बचपन में पैदा होते ही, पैदा होते ही क्या, समझने योग्य होते ही थोड़ा सिखाया जाता था कि तुम्हें तो दूसरे घर जाना है और बढ़िया से अपना खाना वाना पकाना सीख लो, अपने पति को जितना संतुष्ट रखोगे उतना सुखी रहोगे। पति ही परमेश्वर है। ऐसी वाली जो फीलिंग है उनके अंदर डाली जाती थी तो वो बेचारी आत्मनिर्भर नहीं बन पाती थी। बस उनकी जो जितनी भी काबिलियत होती थी वो घर के कामों में सीमित हो जाती थी। तो ऐसे में उनके लिए फिर दूल्हा ढूंढना ये पिता का काम होता था और पिता बहुत परेशान होता था, ढेर सारा दहेज देता था तब भी अच्छा लड़का नहीं मिलता था। तो ये चीज़ दुर्लभ होती थी, इसीलिए दूल्हे को दुर्लभ कहा जाता था, ये कारण। ठीक, इसके बाद अफीम का अही फेन होता है, अही मतलब होता है सर्प और फेन मतलब होता है झाग। तो सर्प के सर्प के विष में से जो झाग निकलता है उसके समान ये अफीम की जो संरचना है ये होती है, इसलिए इसको अहिफेन कहा जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं। देखिए अगला वाला, यानी यहाँ से, अब यहाँ पर तो जो शब्द तालिका है वो थोड़ी हल्की हो गई है। एक तरफ़ तद्भव लिखा हुआ है और एक तरफ़ तत्सम लिखा है। तो अंतड़ी का अंत्र होता है, अंडी का एरंडी होता है, अंधा का अंध होता है, अकड़ना का आकड़न होता है, अंगुरी या अंगुली लिखा है तो उसका अंगुली होता है, ल पे छोटी की मात्रा होती है। अक्षर का अक्षर होता है, अंगूठा का अंगुष्ठ होता है, अमोल का अमूल्य होता है, अफीम का अहिफेन आपने देखा ही, अहिफेन, अहि मतलब अहि मतलब समुद्र भी होता है, ठीक है, अहि का एक जो तात्पर्य है वो समुद्र भी होता है और अहि का मतलब सर्प भी होता है। तो सर्प का जो विष होता है उसमें प्रायः झाग उत्पन्न होता है, तो उसके झाग के समान, जो उसके फेन के समान या झाग के समान निकलने वाला पदार्थ है उसको अफीम कहा जाता है, या समुद्र के फेन से भी आप इसे तुलना कर सकते हैं। इसके बाद अनाड़ी का अनार्य होता है, अनाड़ी जो है वो एक तद्भव शब्द है, उसका अनार्य हो जाएगा। अंजलि का अंजलि होता है, अंजलि नहीं होता है बल्कि अंजलि होता है। अट्ठाईस का आप देखें यहाँ पे तो अष्टाविंशति होता है, विंशति मतलब क्या है, बीस, और अष्ट मतलब आठ, तो बीस में आठ जोड़ दिया तो अट्ठाईस हो गया। अंठानबे, अष्ट नवति, नवति मतलब नब्बे और अष्ट मतलब आठ, तो नब्बे में आठ जोड़ दिया अंठानबे हो गया। संस्कृत की जो गिनतियां होती हैं उसमें आप थोड़ा सा अगर हिंट जानते हैं तो आराम से गेस कर सकते हैं, हालाँकि गिनतियां पूछी नहीं जाएँगी, बहुत कम संभावना है कि तद्भव तत्सम में प्रश्न में आपसे गिनतियां पूछी जाएँ। बहुत कोई प्रश्न बचेगा नहीं पूछने के लिए तब हो सकता है आयोग पूछ ले, अदरवाइज नहीं, लेकिन फिर भी जानना चाहिए। तो देखिए अट्ठासी का अष्टाशीति होता है, ठीक है, यहाँ पे असीति जो है, देखिए ध्यान से इसे, असीति शब्द जो है वो अस्सी के लिए इस्तेमाल किया जाता है और अष्ट मतलब होता है आठ, तो दोनों को मिला दीजिए अष्टशीति यानी अष्टाशीति या अष्टशीति, ये अट्ठासी का हो गया। इसके बाद आप अटखेली और अष्टकेली ये देख रहे हैं तो इसका अष्ट क्रीड़ा होता है। असल में अष्टकेली इधर होना चाहिए था, ये थोड़ा सा खिसक गया है, अपनी जगह छोड़ दिया है, विस्थापित हो गया है। अटखेली करना कहते हैं लोग ना, तो अष्टकेली होता है या अष्ट क्रीड़ा होता है, दोनों ही तत्सम है, आप जो चाहे वो यूज कर सकते हैं, लेकिन याद दोनों को रखिएगा। इसके बाद अट्ठारह, अष्टादश, दस मतलब क्या, दस और अष्ट मतलब आठ, दस में आठ जोड़ दिया अट्ठारह हो गया, बन गया अष्टादश। इसके बाद अढ़ाई, अर्ध तृतीय, अर्ध तृतीय, अढ़ाई, अढ़ाई मतलब दो से दो से ही एक बटे दो या दो दशमलव पांच आप सीधा सीधा कह दीजिए, ढाई जिसे आप कहते हैं। इसके बाद अड़सठ को आप देख लीजिए, अष्टाजष्टि, अष्टाजष्टि या अष्टाषष्टि भी बोलते हैं। असल में होना चाहिए अष्टाषष्टि, क्योंकि षष्टि शब्द जो है वो साठ के लिए इस्तेमाल होता है। जष्टि यहाँ पे प्राकृत रूपी जो संस्कृत है उसमें से निकला हुआ शब्द है, तो इसीलिए इसको भी सही मान लिया गया है। लेकिन प्रायः विकल्प में आपको अष्टाषष्टि ही दिखाई देगा, तो यहाँ उसी को बनाइएगा, ठीक, षष्ठी इस प्रकार से, ठीक, ये वाला आप देख रहे हैं। तो अष्ट मतलब होता है आठ और षष्ठी मतलब साठ, साठ, तो साठ में आपने आठ जोड़ दिया, अड़सठ हो गया। अदरक का आर्द्रक होता है, अट्ठावन का अष्ट पंचाशत होता है, पंचाशत यानी पचास, तो उसमें अष्ट आपने जोड़ दिया, पचास और आठ मिलके अट्ठावन हो गया। अधूरा का अर्ध पूरक होता है, मतलब जो पूरा ना हो। इसके बाद अनूठा का जो तत्सम है वो अनुत्थ होता है, अनी का अणी होता है, अणी मतलब बहुत नुकीला, और अपाहिज का होता है अपाद हस्त, अपाद हस्त इस प्रकार का जो शब्द है वो अपाहिज का तत्सम माना जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं, देखिए अंगारा, अंगारा का क्या होता है? अंगार होता है, असीस का आशीष होता है, अटारी का अट्टालिका होता है, अजान का अज्ञान होता है, मतलब अजान जो है वो तद्भव शब्द है, अज्ञान उसका तत्सम है। अगुआ का अग्रणी होता है, अस्सी का अशीति होता है, अशीति होता है, अशीति। यहाँ पे ध्यान से आप देखेंगे ना, इसे जरा सा बड़ा करके देखिए तो यहाँ पे त के साथ आधा त लगा हुआ है, ये देखिए इस प्रकार से। तो वर्तनी शुद्धि में इस प्रकार की बारीकियां आपको दिमाग में रखनी है, इसीलिए अभी से बताया जा रहा है, यहाँ पे इस तरह से है, तो इसको ध्यान देंगे। अशीति होता है, लेकिन जब ये जुड़ता है तो वहां पे ये जो आधा त है ये लुप्त हो जाता है, किसी में संधि होगी तब। इसके बाद इसे छोटा कर लेते हैं। अब देखिए अस्तुति, अस्तुति शब्द नहीं होता बल्कि स्तुति होता है, ये तद्भव है और ये वाला तत्सम है। अकाज का अकार्य, अंगरखा का अंगरक्षक। इसके बाद अंगीठी है, अग्निष्ठिका होता है। अन, इसके बाद अनूठी है, माफ कीजिएगा अंगूठी है, इसका अंगुष्ठिका होता है, अंगूठा का अंगुष्ठ होता है, और अंगोछा का अंग प्रोछा होता है, अंग को पोंछने वाला। यहां तक आपने देखा। अम्मा का अम्ब होता है, अमी या अमी जो आप लिखते हैं उसका शुद्ध होता है अमृत। अमचूर कहते हैं ना, अमचूर से मसाला तैयार करेंगे और जो अचार है उसको तैयार करेंगे, मतलब अचार में डालेंगे ऐसा। तो अमचूर क्या होता है? ये मैंगो पाउडर आप पढ़ा पढ़ते होंगे जब आप रेडीमेड खरीदते हैं कोई भी पैकेट अमचूर का, तो उसमें लिखा होता है मैंगो पाउडर। मैंगो पाउडर का मैंगो मतलब आम और पाउडर मतलब चूरा, मतलब बुरादा। तो ये आम का बुरादा ही तो होता है, यानी आम्र चूर्ण, आम्र चूर्ण इस प्रकार से। अमावस का अमावस्या, अगाड़ी का अग्रवर्ती, अगाड़ी माने आगे रहने वाला, तो इसका हो जाएगा अग्रवर्ती। अलग का अलग न हो जाएगा, यहाँ पे क्रम से आप देखिए, अनी का अड़ी आपने पीछे देखा ही, अनाज का अन्न होता है, अनूठा का अनुत्थ होता है, अपना का आत्मन होता है, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं आत्मन, ठीक है, न के साथ में जो हलंत है उसको लगा देंगे तो भी काम चल जाएगा इस प्रकार से। इसके बाद अपाहिज का अपाद हस्त आपने देख ही लिया है, अब का इदा होता है, यहां तक आपने देखा। इसके बाद अरंक यहाँ लिखा हुआ है, असल में ये अर्क होगा, इस तरह का कोई शब्द होता नहीं, अरक होता है या अर्क लिख सकते हैं आप इसे।
ठीक, इस प्रकार से। तो यहाँ दोनों ही गड़बड़ है। ये वाला जो पूरा शब्द युग्म है, इसमें डिस्टर्बेंस है, इसका शुद्ध क्या हो सकता है यहाँ देखिएगा। अरक यहाँ लिखा रहना चाहिए था, यहाँ पे क्या होगा? अरक होगा, और यहाँ जो लिखा है यहाँ पे अर्क होगा, इस प्रकार से। अरक से बना हुआ है अर्क, यानी किसी चीज का रस, इसका अर्थ हो सकता है, या सूर्य का पर्यायवाची भी अर्क होता है। इसके अलावा मंदार का जो वृक्ष होता है उसको भी अर्क कहा जाता है। अक्र का मतलब क्या होता है? तो अक्र शब्द का अर्थ होता है क्रियाविहीन। तो यहाँ थोड़ा सा युग में त्रुटि थी, आप समझिए, जो अरक शब्द है ये तद्भव है और अर्क उसका तत्सम है। और अक्र का मतलब क्या होता है? जो क्रिया ना करे, यानी क्रिया से रहित। इसके बाद आगे चलते हैं, अंधेरा का अंधकार होता है, अंश का अंश होता है, ये सब कॉमन है, आप जानते हैं। अकेला का एकल होता है, अखाड़ा का अक्षवाट होता है, अखरोट का अक्षोर या अक्षोट होता है, अक्षोट होता है, यह आयोग में दिया जा चुका है। इसके बाद अगहन का अग्रहायण या अग्रहायन होता है, अग्रहायण होता है असल में शुद्ध एकदम। दिसंबर का महीना मतलब जहाँ पे मार्गशीर्ष जिसको कहा जाता है, हिंदी महीने का जो सर्दी वाला मौसम होता है, कड़ाके की ठंडी पड़ती है, उसको मार्गशीर्ष बोलते हैं। दिसंबर के आसपास पड़ता है, मतलब दिसंबर और जनवरी का कुछ हिस्सा उसमें कवर होता है, तो वो वाला महीना उसको अगहन बोलते हैं या अग्रहायण बोलते हैं या मार्गशीर्ष बोलते हैं। इसके बाद आकाश का आकाश होता है और अचरज का आश्चर्य होता है। अमी का अमृत आपने देख ही लिया, अलग का अलग ने देख लिया, अलोना, लोना मतलब नमकीन, तो अलोना मतलब जो नमकीन न हो यानी अलवण। अहीर, अहीर का आभीर होता है। अनाड़ी का अनार्य आप देख ही चुके थे। अषाढ़ का आषाढ़ होता है, आषाढ़ एक हिंदी महीना है। अहेर का आखेट होता है और अहीर का आभीर आप फिर रिपीट कर गया है। इसके बाद आगे चलते हैं, इसी क्रम में आगे चलते हैं तो यहाँ आप देख रहे हैं कि अधर्म का अधर्म होता है, अधर्म जो है वो तद्भव शब्द है और अधर्म उसका तत्सम है। इसके बाद अर्पण है तो अर्पण का अर्पण हो जाएगा, अच्छत का अक्षत हो जाएगा, ये कॉमन वाले हैं। इसके बाद आग का अग्नि होता है, आग जो है वो एक तद्भव शब्द है, अग्नि उसका तत्सम है। आज का अद्य होता है, आज का अद्य होता है, ध्यान दीजिएगा। आंख का अक्षी होता है, चक्षु भी होता है और अक्षी भी होता है, लेकिन आंख के लिए जो एग्जैक्ट तत्सम है वो अक्षी है। इसके बाद आलस का आलस्य होता है, आंख का अंक होता है, आंख का अंक होता है, यहाँ पे कुछ दूसरे ढंग से लिखा हुआ है, इसको पढ़ा नहीं जा सकता। यहाँ ये अड़ा लिख दिया है और उसके नीचे ऐसे हलंत लगा दिया है, इसका कोई उच्चारण नहीं हो सकता, तो अंक होता है असल में। और उसके बाद आस का आशा होता है, उम्मीद जिसे कहा जाता है। और उसके बाद आसरा नीचे आप देख रहे हैं, यहाँ है ना आसरा, आश्रय होता है इसका। आम का आम्र होता है, पीछे आपने आम्र चूर्ण वाला देखा ही था। इलायची का एला होता है, इतना लंबा हम लोग वर्ड बोलते हैं इलायची, उससे अच्छा बोल दे एला डाल दो मसाले में या एला डाल दो खीर में। इसके बाद इमली का अम्लिका होता है, नाम देखिए कितना सोच समझ कर रखा गया है, अम्ल उसके अंदर होता है इसीलिए उसको अम्लिका कहा जाता है। कौन सा अम्ल होता है तो आप जानते हैं कि उसमें टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। इसके बाद देखिए यहाँ पर इकट्ठा, तो इकट्ठा का एकत्र और एकस्थ दोनों हो सकता है। कोई चीज अगर इकट्ठी है तो उसको एकत्र कहेंगे और लोग अगर इकट्ठे हैं तो उसको एकस्थ कहेंगे। इसके बाद इसका एतस्य होता है। इतवार का आदित्यवार होता है, रविवार जो हम लोग कहते हैं, तो असल में क्या, रवि यानी आदित्य अर्थात सूर्य, तो आदित्यवार हो गया। इसके बाद इतना, इतना का इयत, इतना का इयत होता है।
इकतीस, एक त्रिंशत, त्रिंशत मतलब तीस और एक मतलब उसमें एक जोड़ दीजिए तो तीस और एक इकतीस हो गया। इकतालीस, चत्वारिंशत मतलब चालीस और उसमें एक जोड़ दिया तो बन गया इकतालीस, अर्थात एक चत्वारिंशत। इकसठ, एक षष्ठी, षष्ठी मतलब साठ और उसमें एक जोड़ दिया बन गया इकसठ। इसके बाद इक्कीस, एक विंशति, इक्कीस ऐसे लिखते हैं आप, एक विंशति, विंशति मतलब बीस, एक जोड़ दिया इक्कीस हो गया और एक कम कर दिया तब बीस मतलब विंशति, उसमें से एक कम कर दिया तो उसको कहेंगे उन उनविंशति या एकोनविंशति। एकोनविंशति अर्थात बीस से एक कम, विंशति से एक कम, और उनविंशति यानी उन शब्द का अर्थ होता है एक कम, तो बीस से एक कम अर्थात उन्नीस, इस प्रकार से। अभी नीचे वो भी दिखाई देगा। इसके बाद आगे चलते हैं। यहाँ देखिए इक्यासी, एकाशीति, अशीति मतलब होता है अस्सी और एक मतलब एक, तो अस्सी और एक इक्यासी हो गया। इक्यावन, एक पंचाशत, इधर का इधुर होता है, इस प्रकार से आप देख रहे हैं। कुछ देशज शब्दों को भी इसमें डाला गया है ताकि आप उसे बेहतर समझ सके। इसके बाद आंत का आंत्र होता है, यहाँ आप देखिए आंत का आंत्र होता है, आंसू का अश्रु होता है, अश्रु तत्सम है और आंसू जो है वो उसका तद्भव है। आंच का अर्ची होता है, आम्ब का आमा होता है, आंवला का आमलका होता है या आमलकी भी कहते हैं, ठीक। इसके बाद आवन, अब ये प्रत्यय है, ध्यान दीजिएगा, ये जो है ये तद्भव और तत्सम की बात नहीं हो रही है, ये असल में प्रत्यय है और प्रत्यय का भी तत्सम और तद्भव रूप होता है, ये दिखाने का प्रयास किया जा रहा है। तो वही यहाँ दिया हुआ है आवन। आवन जो है ये पंचाशत जैसे जो होते हैं उसमें लगता है जैसे इक्यावन, बावन, तिरपन, चौवन, तो आप कहते हैं ना ये एक पंचाशत है, द्विपंचाशत है, त्रिपंचाशत है, यानी इक्यावन, बावन, तिरपन है, तो उसी की जगह पे आवन जो लगाते हैं, पंचाशत की जगह पे जो आवन लगता है उसी को आपस में तद्भव तत्सम में कन्वर्ट करके दिखाया जा रहा है। मतलब आवन जो होता है वो तद्भव होता है और जो पंचाशत आप देख रहे हैं यानी पचास की कोटि, वो यहाँ पर तत्सम। इसी प्रकार से आरसी होता है यहाँ पे। अच्छा एक चीज और, आलिस सभी नीचे देखेंगे, आलिस का आप जो त्वारिंशत है, रिंशत है, उससे आप मिला सकते हैं चत्वारिंशत से। फिलहाल देखिए तो आवन वाला समझ में आया, ये थोड़ा सा लोग उलझ जाते हैं। आवन का मतलब क्या है, यहाँ पे ये प्रत्यय है और पंचाशत भी प्रत्यय है। इसके बाद आरसी, आरसी का आदर्शिका होता है, मतलब शीशा, अंगूठी में जड़ा हुआ शीशा जो होता है उसको प्रायः आरसी कहा जाता है। इसके बाद आलिस, आलिस का चत्वारिंशत, चत्वारिंशत हम लोग क्या करते हैं, चालीस के लिए इस्तेमाल करते हैं। चत्वारिंशत हम लोग चालीस के लिए इस्तेमाल करते हैं ना, तो आलिस किसमें जुड़ता है, जैसे आप चालीस पढ़ते हैं तो उसी तर्ज पे इकतालीस, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस, पैंतालीस, मतलब अड़तालीस तक तो उसी टोन में चलता है। उसके बाद उनचास जो है वो पचास वाले टोन में चला जाता है, तो उसको पचास वाले प्रत्यय के हिसाब से पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ पर चूंकि आलिस वाला प्रत्यय हमें इकतालीस से लेकर अड़तालीस तक लगाना है, तो उसका ये तद्भव हो गया आलिस, उसका जो तत्सम है वो चत्वारिंशत होता है। जैसे चत, एक चत्वारिंशत, द्विचत्वारिंशत या त्रिचत्वारिंशत, पंचचत्वारिंशत, षष्ठ चत्वारिंशत, इस प्रकार से इकतालीस, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस, छियालीस, पैंतालीस जो भी है तो वो सब लगाते हैं। तद्भव तत्सम हो गया। इसके बाद आधा का अर्ध होता है, ठीक है। अब इसके बाद अच्छा ये होगा कि इधर वाला भी देखते चले, तो ईंधन का ईंधन और ईंधन दोनों होता है।
इसके बाद ईख का इक्षु होता है, इक्षु जो है वो शुद्ध संस्कृत है, मतलब गन्ना। और उसके बाद ईर्खा, ईर्खा का ईर्ष्या होता है, ईंट का इष्टिका होता है, इसी का भी कुछ लोग बोल देते हैं। फिर छोटे ऊ से अगर देखें तो उंगली, उंगली का अंगुली होता है, उछाह का उत्साह होता है, उपरोक्त का उपर्युक्त होता है, उबटन का, यहाँ देखिएगा उबटन नीचे लिखा है ना, उबटन का ऊर्ध्वतन होता है। यहाँ तक देखने के बाद अब इसे ऊपर कर लेते हैं। देखिए आठ, आठ का अष्ट होता है, आपका आत्म होता है, आढ़त का आढ़तव्य होता है, आढ़यत्व होता है असल में। और उसके बाद आभूषण का आभूषण होता है, आयसु का आदेश होता है, आयसु दीजय मतलब आदेश दीजय। इसके बाद आधीन का अधीन होता है, आचर का अंचल होता है, आंचल होता है, आलस का आलस्य होता है, आवा का आपाक होता है, आस का आशा होता है और आसरा का आश्रय होता है, आसरा का आश्रय होता है। इसके बाद उबटन के नीचे से यहाँ से देखिए उतना का ओह को, उधर का उधुर, ये आम बोलचाल के शब्द हैं, ये तत्सम नहीं कहे जा सकते, लेकिन इनका जो मूल स्वरूप है, मतलब ये कहाँ से गढ़े गए हैं वो बताने का प्रयास किया जा रहा है। आवश्यक नहीं है कि तत्सम जो है वो सीधा संस्कृत से ही यहाँ पर आपको बता दिया जाए, हालांकि तत्सम को कायदे से तो संस्कृत से ही उत्पन्न होना चाहिए, लेकिन कभी-कभी क्या होता है जो मूल भाषा है वहां से भी आपको शब्द निकाल कर दे दिए जाते हैं, तो तत्सम के स्थान पर वो मूल भाषा वाले शब्द इस्तेमाल करने पड़ते हैं। जैसे हम लोग उतना और उधर जो इस्तेमाल करते हैं ना, उसका जो मूल स्थान है या जहां से वो जन्मा हुआ शब्द है वो यहाँ दिया हुआ है, ओह को और उधुर। इसके बाद उल्लू का उल्लूक होता है, यहाँ आप देख रहे हैं, उलाहना का उपालंभ होता है, उठान का उत्थान होता है, उसका अमुष्य होता है, उपजना का उपद्यते होता है, उत्पद्यते होता है असल में। उसके बाद उठ का उत्तिष्ठ होता है, विवेकानंद का जो स्लोगन है आप जानते हैं ना, उत्तिष्ठत जागृत, मतलब उठो और जागो और तब तक अपने कर्म में लगे रहो, अपने संघर्ष में लगे रहो जब तक कि लक्ष्य प्राप्त न हो जाए, ये उनका प्रसिद्ध वाक्य। तो उत्तिष्ठ होता है। इसके बाद उड़ का उड्ड होता है, लोग उड्डयन विभाग कहते हैं तो वही है उड़ान विभाग। इसके बाद उबालना का उद्वालन होता है और 19 का ऊन विंशति होता है। ऐसे ही कुछ लोग जो है वो गढ़ते रहते हैं, जैसे गढ़े हुए तत्सम आपने पीछे देखे थे ना, तो वो एयर होस्टेस को व्योम वाला कह देते हैं। अब बताइए, तो ये सब गढ़े हुए शब्द हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए उनतीस, देखिए उन्नीस जो है इसको उनविंशति भी कह सकते हैं और एकोनविंशति भी कह सकते हैं, एकोनविंशति भी कह सकते हैं, अर्थात बीस से एक कम। उन, उन शब्द जो है इसका मतलब होता है एक, एक कम, उन शब्द जो है वो एक में कमी का एहसास दिलाता है। और विंशति मतलब बीस, तो बीस में से एक घटा देंगे, यहाँ जोड़ेंगे नहीं घटा देंगे, तो बीस में से एक माइनस होगा तो क्या आ जाएगा, उन्नीस आ जाएगा। वैसे ही त्रिंशति, त्रिंशति मतलब क्या, तीस, और उसमें से उन यानी एक को माइनस कर देंगे तो उनतीस आ जाएगा। वैसे ही अब इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ वाले पेज पे देख लेते हैं, उनतालीस है तो उनतालीस का उन चत्वारिंशत हो गया, उनचास का उन पंचाशत हो गया, उगलना का उद्गत हो गया, उद्गलत होता है असल में, ठीक। इसके बाद उगलना, उद्गलन हो गया, उगना का होता है उद्गत, ठीक, उगना का उद्गत होता है, और उगलना का जो होता है वो उद्गलन होता है, उघाड़ना का उद्घाटन होता है, उद्घाटन होता है, ठीक, उजड्ड का उजड्ड होता है, इस प्रकार से। यहाँ पे ड के नीचे आप हलंत लगाइए, उससे अच्छा आप ज को आधा कर दीजिए, वो तत्सम बन जाएगा। उसके बाद उपास है तो उसका उपवास होता है, यहाँ आप देख रहे हैं, उसास का उच्छ्वास होता है, उजला का उज्जवल होता है और उल्लू का उल्लू का आप देख ही चुके हैं। कंधा और कंधा ऐसे लिखा है ना तो इसका स्कंद होता है। अभी पीछे आपने स्कंद भार देखा, जो कंधे पर भार रखे। के का कृत्य या कार्य होता है, केला का कदली होता है, काटे पई कदरी फरे, कोटि जतन को सींच। तो ये वाला, उसके बाद कर्तव्य कर्तव्य का कर्तव्य होता है, कहते हैं कि इनके कर्तव्य नहीं बा। तो ये वाला जो है ना, कर्तव्य, माने कर्तव्य नहीं कर रहे हैं, कर्म नहीं कर रहे हैं अपना, यानी अकर्मणे है। केकड़ा का करकट होता है, किवाड़ का कपाट होता है, कपाट खोलो, अंदर आएँगे, किवाड़ खोलो, अंदर आएँगे, किवाड़ जो है वो तद्भव है। इसके बाद कर्तव्य का कर्तव्य यहाँ उलट दिया, और उसके बाद काम या कर्म लिखा हुआ है तो इसका कर्म कहते हैं ना, कर्म का लिखा तो कर्म का लिखा। कुपूत या कपूत लिखा रहता है तो उसका कुपुत्र हो जाएगा, कपूर का कर्पूर हो जाएगा, कर्पूर गौरम करुणावतारम, इस प्रकार से। इसके बाद और भी है, अभी बड़े ऊ से देखना है और क वाला खत्म ही नहीं हुआ तो इधर वाला पहले देख लेते हैं। ऊ का यहाँ पे आप देख रहे हैं बड़े ऊ से पहले ऊन है, तो ऊन का ऊर्ण होता है, ऊर्णा नहीं होता है बल्कि ऊन होता है, मतलब ऊर्ण होता है। ये नहीं होगा, इसको ध्यान दीजिएगा, सिर्फ ऊर्ण होगा, बड़ा ऊ रहेगा और ऐसे गणित वाला अड़ा रहेगा, ऊर्ण। फिर ऊंचा का उच्च होता है, ऊंट का उष्ट्र होता है, और बेचारे कालिदास यहीं पर आकर पिट गए थे विद्योत्तमा से। मतलब विद्योत्तमा और कालिदास की अभी विवाह की पहली रात्रि थी और दोनों के बीच में बात चल रही थी, मीठी मीठी बातें हो रही थी विवाह के बाद जो होती हैं। और उसके बाद फिर रत्नावली, माफ कीजिएगा, विद्योत्तमा जो है वो अपना पूरा ज्ञान बघारने लगी, मतलब शास्त्रार्थ जैसा होने लगा। भाई दोनों विद्वान थे वहां पे एक तरह से, कालिदास अभी विद्वान बने नहीं थे और विद्योत्तमा पहले से ही विदुषी थी। तो ऐसी स्थिति में विद्योत्तमा के साथ उनका बातचीत होने लगा तो वो बड़े संभल संभल कर बोल रहे थे, लेकिन ऊंट का प्रसंग आया तो वो उष्ट्र की जगह पे, यहाँ ध्यान दीजिएगा, उष्ट्र लिखा है ना, तो उसकी जगह पे उट्र उट्र बोलने लगे। और विद्योत्तमा को तुरंत एहसास हो गया कि ये कोई महापंडित नहीं बल्कि महामूर्ख व्यक्ति है, जिसको कि एक मात्रा का ज्ञान नहीं। और इसके बाद वो उसे उन्हें खदेड़ देती हैं घर से बाहर और अपने दरवाजे बंद कर लेती हैं। कालिदास दरवाजा पीटते हैं, बड़ा अपमान झेलते हैं और उसके बाद वहां से रवाना हो जाते हैं, सोचते हैं कि अब जीने का कोई फायदा नहीं है। जब मरने के लिए जाते हैं, आत्महत्या करने की कोशिश करते हैं, तो उनकी बुद्धि शायद वहां पे प्रज्वलित होती है या देवी सरस्वती उन्हें दर्शन देती है, जो भी रहा हो। इन्हें यह एहसास होता है कि आत्महत्या करना तो कायरता होगी, संसार से विदा लेना ये मूर्खता है, क्यों ना हम अभ्यास करके एक बार प्रयास करके तो देखें, क्या पता कुछ मिल ही जाए। तो वो कठिन तपस्या करते हैं, साधना करते हैं, विद्या अर्जित करने का प्रयास करते हैं और अंत में महापंडित होकर वापस आते हैं, अर्थात विभिन्न वेद वेदांगों का ज्ञान प्राप्त करते हैं, संस्कृत के मूर्धन्य विद्वान होते हैं, इस प्रकार से। तो ये है। इसके बाद उखल, उखल का उत्खल होता है, उदखल होता है असल में। इसके बाद यहाँ देखिए ऊसर, ऊसर का बंध्या होता है। ऊसर जमीन कही जाती है ना, तो ऊसर जमीन पर कुछ पैदा नहीं होता, अर्थात वो बांझ होती, वो अनाज उपजाने की क्षमता नहीं रखती। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए कपूर के नीचे से कछुआ को देख लीजिए, कच्छप, कबूतर का कपोत होता है। इसके बाद करोड़ का कोटि और क्रोटी दोनों होता है। क्रोटी शब्द जो है वो ज्यादा उचित है, हालांकि कोटि भी चलता है। इसके बाद कोढ़ का कुष्ठ होता है, किसन का कृष्ण होता है, कारज का कार्य होता है, कुदाली का कुदाल होता है, यहाँ आधा द है और पूरा द है। कच्चा का कुपच होता है। इसके बाद किसान का कृषक होता है, कृषाण भी लोग लिखते हैं, कृषक अगर नहीं दिया है, कृषाण दिया है तो भी चलेगा।
इसके बाद ये भी निर्भर करता है कि कौन सा विकल्प वहाँ पर मौजूद है। कुत्ता का कुकुर होता है तो गाँव में लोग सही बोलते हैं, कहते हैं कुकुर जा रहा है, कुकुर जा रहा है, ठीक। तो और जो कुतिया होती है उसको कुकुरिया बोलते हैं, तो ये जो है ये शुद्ध बोलते हैं वहाँ पे लोग। इसके बाद कंगाल का कड़ंगाल होता है, ये दिया हुआ है, मतलब यहाँ पे ये जो कंगाल है ये असल में तद्भव है और इसका जो तत्सम है वो कड़ंगाल। इसके बाद नीचे देखिए यहाँ पर एक का एक ही होता है क्योंकि एक जो है वो तत्सम है, इसका कोई तद्भव था ही नहीं। इसके बाद एड़ी, एड़ी का अंडी होता है, एवज का स्थानापन्न होता है, एवज में यानी उसकी जगह पे अर्थात उसके स्थान पे, तो स्थानापन्न। एका का ऐक्य होता है, ऐक्य होता है, ठीक। एक लौता का एकल पत्र होता है या एकल पुत्र, यहाँ पे असल में लौता, लौता माने उत्पन्न किया हुआ, जाया, तो ऐसी स्थिति में ये पुत्र या पुत्री ही होगा, लेकिन लौता और लौती दोनों ये स्त्रीलिंग पुल्लिंग हो गया ना, तो यहाँ पे पुल्लिंग है, इसलिए एक लौता बेटा अर्थात एकल पुत्र, एकमात्र पुत्र, पुत्र हो गया। इसके बाद आगे चल, अब यहाँ ऐसे देख लीजिए तो ऐसे ऐसा का ईदृश होता है, ओखली यहाँ ओ पर देख लीजिए, ऐसे एक ही था। ओ से देख लीजिए तो ओ से ओखली, ओखली का उलूखन होता है, ओठ का ओष्ठ होता है, ओर का अवर होता है, ओस का अवश्याय होता है, ओझा का उपाध्याय होता है, ओला का उपल होता है और ओखल का उलूखल होता है, उलूखन भी होता है और उलूखल भी होता है। अब ये इस बात पर निर्भर करेगा कि विकल्प कौन सा है, विकल्प में क्या दिया है। इसके बाद आगे चलते हैं, वैसे उलूखल जो है वो सर्वाधिक शुद्ध होता है तो इसको आप ज्यादा अच्छे से याद करेंगे। इसके बाद कौड़ी का कपर्दिका होता है, कसेरा का कांस्यकार होता है, जो कि कांसे के बर्तनों का कारोबार करता हो अर्थात उन्हें ठोक पीट कर आकार देने का काम करता हो। कपास का करपास होता है, काज या कारज जो है इसका मतलब कार्य हो गया, कान का कर्ण हो गया, काठ का काष्ठ हो गया, कुटुंब का कुटुंब हो गया अर्थात परिवार, कोयल का कोकिल होता है, कोकिल शुद्ध है, कोकिल जो है वो उभयर्थी है, मतलब इसमें स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों इन्वॉल्व होते हैं, मतलब मादा और नर दोनों आते हैं। इसके बाद कुम्हार का कुंभकार होता है, जो कि कुंभ का निर्माण करे, कुंभ का कारीगर हो उसे कुंभकार कहेंगे, कुंभ मतलब घड़ा। और इसके बाद क्रोधी का क्रुद्ध होता है, कूची जो माफ कीजिएगा यहाँ पे कुंजी है, तो कुंजी का कुंचिका या कुंजिका होता है, कुंजिका सर्वाधिक शुद्ध है, उसको आप दिमाग में रखिएगा, कुंजिका, कुंजिका, कुंजिका। क्रोधी का क्रुद्ध ये हो चुका है। और देखिए औ से देख लीजिए यहाँ पे, तो औ से अवगुण का अवगुण होता है, औधा का अवमूर्ध होता है और और का अपर होता है, और का अपर होता है। क्रोधी का क्रुद्ध आपने देखा, कहाँ का कुत्र हो गया, कोदो का कोदरा होता है। अब पूछिए कि कोदो क्या होता है, कोदो एक अनाज होता है, ठीक, ये अनाज हल्का अनाज होता है और मतलब ऐसे ही जैसे बाजरा मोटा अनाज होता है उसी तौर पे इसे पैदा किया जाता है। अब इसकी खेती का प्रचलन कम हो गया है, लेकिन काफी फायदेमंद होता है। जैसे आप ओट्स खाते हैं ना, जो जौ का दलिया होता है, वैसे ही रागी के जो रागी का आटा होता है उससे बिस्कुट वगैरह बनते हैं या बेकरी का सामान बनता है, फायदेमंद होता है। मतलब आजकल ज़्यादा फाइबर वाले अनाज खाने का प्रचलन है, तो ये जो कोदो होता है इसमें भी बहुत सारा फाइबर होता है और ये स्वास्थ्य के लिहाज से बढ़िया होता है, मतलब गेहूं की तुलना में।
या जो धान होता है, पैडी होता है, उसकी तुलना में इसका जो चावल होता है काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, तो ये कोद्रव कहा जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर कल दिया है ना, तो कल का कल्ले हो गया। अब ये कल किस आधार पे है, ये परसों और कल वाला कल नहीं है, मतलब जिसे आप कहते हैं ना टुमारो, तो वो वाला टुमारो नहीं है ये। ये कल जो है ये मशीन की कल है। मशीन में जो पुर्जे होते हैं, ऐसे आप इंजीनियरिंग पढ़ते हैं तो उसमें देखते हैं कि ऐसे ऐसे बना रहता है पुर्जा, ठीक है, ये आपस में जुड़े रहते हैं ऐसे, और बीच बीच में स्क्रू होते हैं, उनको स्क्रू स्क्रू ड्राइवर से कसा जाता है, पेंच होते हैं। मशीन जो है वो स्क्रू और पेंच पर आधारित होती है, मतलब उनका पुर्जा खोल दीजिए तो मशीन बेकार हो जाएगी। तो वो जो उसके पुर्जे पुर्जे होते हैं उसी को कहा जाता है कल, कल पुर्जा बोलते हैं, मशीन के कल पुर्जे ढीले हो गए, तो वो जो वो वाली कल है ना मशीन वाली, उसी को कल कहा जाता है। इसके बाद कहार, कहार का होता है स्कंद भार, आपने पीछे देखा ही था। कंगन का होता है कंकण, कंघी का होता है कंकती, ठीक, ककही गांव में बोलते हैं तो काफी हद तक सही बोलते हैं, कंकती होता है। इसके बाद कोख, कोख का होता है कुक्षी, कोख मतलब गर्भाशय, उसी का कुक्षी। इसके बाद कोठा का कोष्ठक होता है। पूछिए कि कोठा क्या होता है, ये मुजरे वाला कोठा नहीं है <laughs> ये जो है ना, ये पहले के जमाने में मकान में बनता था। जैसे मकान नीचे कच्चे मकान होते थे तो उनके ऊपर एक ऐसे जैसे दुछत्ती होती है उसी टाइप का चीज बनवाया जाता था, उसको छूड़ या कोठा कहते थे, छूड़ बोलते थे। छूड़ मतलब ऐसे छाता वाला अच्छा होता था, उसमें अनाज को स्टोर करके रखा जाता था। ऐसा संरचना उसकी होती थी ना कि उसके अंदर नमी नहीं घुस पाती थी और उसका जमीन से संपर्क भी नहीं होता था, क्योंकि वो नीचे एक मकान का तल ही है, उसके छत पर वो एक छोटी सी दीवार बना के ऐसे बना दिया गया है, मतलब उसमें घुसने की एक बस जगह होती थी और कोई उसमें प्रकाश जाने का भी रास्ता नहीं होता था। और उसमें स्टोर करके रखते थे, नीम की पत्ती वगैरह डाल के बढ़िया से उसको सील बंद करके अनाज को उसमें भरा जाता था ताकि वो सड़े ना, तो उसको कहते थे कोठा। काफी गहरा और बड़ा होता था लेकिन ऊंचा नहीं होता था, तो वो चीज़ है कोष्ठक, कोष्ठ होता था। इसके बाद कोठी, कोठी यानी जो कमरा होता है तो उसको कोष्ठिका कहते हैं, छोटे आकार की। कोश का यहाँ देख रहे हैं आप, कोश का क्रोश हो गया, कौड़ी का कपर्दिका आप देख ही चुके हैं, कुआं का कूप होता है, कंवल का कमल होता है और कुंजी का कुंजिका होता है। कुछ चीजें बार बार रिपीट कर रही हैं तो कोई बात नहीं, आप दोहरा सकते हैं। कूची का कुर्चिका होता है, जैसे कुंजी का कुंजिका होता है वैसे कूची का कुर्चिका होता है। कूची जो है वो छोटे घिसे हुए झाड़ू को भी कहते हैं, और जो चित्रकारों का रंग पोतने वाला ब्रश होता है उसको भी कूची कहते हैं, जो जानवर के बाल से, गिलहरी के बाल से बनता है, गिलहरी की पूंछ का बाल उसमें यूज होता है। इसके बाद कूदना, और जो पुताई वाले ब्रश होते हैं ना जिसे पेंट वेंट किया जाता है, वो अक्सर सुअर के बाल से बनते हैं। फिर कूदने का कूर्दन होता है, कूड़े का कूट होता है, केवट का कैवर्त होता है, केवट का कैवर्त होता है, और कैसा का कीदृश होता है, कैथा का कपित्थ होता है, कोई का कोअपी होता है, यहाँ कोडपी नहीं होगा, ये कोअपी होगा, मतलब ऐसे होगा, ये एक उच्चारण है, अ का उच्चारण होता है, जैसे कोअपी ऐसे ऐसे बोलते हैं, ठीक। तो ये वाला, ये ऐसे वाला स्वर वाला उच्चारण है, जैसे आप कान पे हाथ ऐसे रख के और हाथ एक आधे आगे करके चिल्लाते हैं, अलाप करते हैं ना, तो अलाप में जो आ का स्वर निकलता है वही वाला है। <laughs> यहाँ पे ये ड बन गया है, कोई बात नहीं, तो कोअपी है। इसके बाद आगे देखते हैं, तो इसके बाद नीचे दिया हुआ है कोठारी, और भी बहुत सारी चीजें हैं।
कोठारी या कोठरी जिसे आप कहते हैं, तो कोष्ठगारिका कहा जाता है। कोढ़ का कुष्ठ होता है, कोढ़ी का कुष्ठी होता है, कोना का कोण होता है, कहते हैं ना न्यून कोण है, समकोण है, अधिक कोण है, बृहत कोण है, संपूर्ण कोण है। तो वो होते क्या है असल में, को, कोने ही तो होते हैं, मतलब दो रेखाएं आपस में मिलकर जहाँ एक कोने का निर्माण करती हैं वहां कोण बन जाता है, उसको आप नाप लेते हैं चांदा लेकर, तो ये होता है। इसके बाद कोस का क्रोश होता है, तो ये सब आप देख रहे हैं। आगे चलते हैं, कोहनी का कफोड़ी होता है, कोहनी जो होती है उसका कफोड़ी होता है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पे देखिएगा कानी, कानी या कह का कापुनः होता है। कानी या कह एक ही चीज है, कानी शब्द या कह शब्द दोनों का अर्थ एक है, और उसका होता है कापुनः। कौवा का काक होता है, कौर का कवल होता है, जो खाने का कौर आप उठाते हैं उसकी बात हो रही है। कोयल का आप देख ही चुके हैं, क्या का किम होता है, क्यारी का केदारी का होता है, क्यारा का केदारक होता है। बड़ा अगर क्यारा है, माने बड़े आकार की जुताई करके एक जगह तैयार की गई है जहां बीज रोपा जाएगा तो उसको कियारा बोलते हैं, खेत कियारा। और छोटे आकार की फूल पत्ती लगाने के लिए जगह तैयार की गई है, मिट्टी को वहां भुरभुरा बनाया गया है, खाद वगैरह डाल के, नमी डाल के, और वहां रोपना है तो वो क्यारी है। इसके बाद कितना, कितना का किम्पुना होता है, यहाँ ध्यान दीजिएगा कुछ शब्द जो है वो थोड़े टेढ़े हैं तो वो आपको अच्छे से दिमाग में रखने हैं, बाकी तो आप जानते हैं, ज्यादातर आपको परिचित हैं, बस थोड़े से बचे हुए हैं इसमें से। इसके बाद किल्लोल का कल्लोल होता है, किल्लोल नहीं होता बल्कि कल्लोल होता है, और कान का कर्ण होता है। हालांकि कर्ण के कई सारे अर्थ होते हैं, पांडवों का सबसे बड़ा भाई कर्ण, जिंदगी भर दुख का मारा और बदकिस्मती का मारा, ये चीज आप कहते हैं। उसके अलावा समकोण त्रिभुज की जो सबसे बड़ी भुजा होती है उसको भी कर्ण कहा जाता है, जिसको कि आप हाइपरबोले हाइपोटेनियस के तौर पे देखते हैं। और यहाँ पे जो कर्ण आप देख रहे हैं ये कान को कहा जाता है। अब इसके बाद देखते हैं यहाँ, अच्छा कर्ण का नाम कर्ण क्यों पड़ा, तो वो इसलिए पड़ा क्योंकि इनका मतलब सूर्यदेव जो थे उनका तेज कुंती में कान से प्रवेश किया था, तो इसीलिए जो उस, उससे पुत्र उत्पन्न हुआ उसको कर्ण कहा जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए कई का कति होता है, कचहरी का कृतगृह होता है, कटहरा का कटहरा या कटघरा कहते हैं ना, तो उसका काष्ठगृह होता है। अदालत में आप देखेंगे अब तो लोहे का बनाने का चलन आ गया, नहीं तो लकड़ी के बनते हैं, प्रायः लकड़ी के होते हैं, उसको काष्ठगृह कहते हैं। इसके बाद कटहल का कंठफल है, कठपुतली का काष्ठ पुतलिका है, इसको मिटा लीजिए, काफी कचरा तैयार हो गया है। कठपुतली का काष्ठ पुतलिका है, कड़ाह का कराह या कटाह दोनों होता है, कहानी का कथानिका होता है, कथानक भी कहते हैं, कड़ुआ का कटु होता है या कटुक भी बोलते हैं, कपड़ा का करपट होता है, कब का कदा होता है और का का कृत होता है, कार्य का कृत होता है। इस प्रकार से आप देख रहे हैं कार्य या काम को आप कह सकते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, काट का कर्त होता है, कांटा का कंटक होता है, काटना का कर्तन होता है, काढ़ा का क्वाथ होता है। आजकल काढ़ा बहुत चल रहा है, कोरोना काल में काढ़ा सबसे हाई पावर चीज है। इसके बाद कान्हा या किशन का कृष्ण होता है, कृपया, कृपया लोग लिख देते हैं अक्सर, कृपया होता है। किसका कस होता है, अब ये प्राकृत भाषा है। इसके बाद किसान का कृषाण भी होता है, कृषक भी होता है, अब ये विकल्प में दिया रहे जो उसके आधार पर आप चुनिएगा। इसके बाद कीड़े का कीटक होता है, कुंवारे का कुमारका होता है, कोई या कोई एक को कश्चित कहते हैं, और कुम्हड़ा को कुष्मांड कहते हैं। कुष्मांड शब्द जो है वो कोहड़े के लिए इस्तेमाल होता है, और कुल्हाड़ा जो होता है उसको कुठार कहा जाता है। फिलहाल इधर वाले पहले देख लेते हैं। तो काना को काणह कहते हैं, कांसा को कांस्य कहते हैं, काजल को कज्जल कहते ही हैं, केहरी जो होता है उसको केशरी कहते हैं, शेर का पर्यायवाची होता है।
कार्तिक का कार्तिक होता है, कसौटी का कर्ष पट्टिका होता है, कसौटी का कर्ष पट्टिका होता है। और कहाँ का कुत्रस्थ होता है, पूछा जाता है ना कहाँ कुत्रस्थ, पूछ लीजिए किसी से, बता नहीं पाएगा फिर। और उसके बाद कांच, कांच का कांच होता है, कांच नहीं होता। देखने में अब यहाँ देखिए ये वाला हमें तत्सम लगेगा और ये वाला तद्भव लगेगा, लेकिन असल में ये है तत्सम और ये है तद्भव, तो ऐसा भी हो सकता है। यहाँ बहुत ज्यादा आप जो शुद्ध या क्लिष्ट शब्द हैं उनके उच्चारण पर मत जाइएगा कि जहाँ क्लिष्ट उच्चारण होगा वो तत्सम हो जाएगा, अक्सर ऐसा नहीं होता। इसके बाद देखिए कितना, कितना का काको होता है, कोको नहीं होता। और कुत्र का कोधुर, अब ये मूल जहां से निकले हुए शब्द हैं उसके आधार पर इन्हें तत्सम बता दिया गया है। वैसे ये संस्कृत के शब्द नहीं है, स्पष्ट रूप से नहीं है, लेकिन ये मूल जन्मदाता शब्द है, मतलब उन्हीं शब्दों से ये जो शब्द आप इधर वाले देख रहे हैं ना, इनका जन्म हुआ है, तो इसीलिए यहाँ पर इनका जो तत्सम है उसे इसे बताया गया है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पर कुल्हाड़ा का कुठार आप देख ही चुके हैं, अब ख से देख लेते हैं। तो ख से खंभा और खम, खंभा का जो शुद्ध तत्सम रूप है वो स्तंभ होता है। इसके बाद खंडहर का खंडगृह होता है, मतलब जो खंड खंड में बटा हुआ गृह है अर्थात टूट फूट गया है उसको खंडहर कहते हैं, ध्वंसावशेष। इसके बाद खोता का खगायतन होता है, खोता मतलब समझ रहे हैं घोंसला, उसका होता है खगायतन। आयतन मतलब होता है घर, आयतन वो वॉल्यूम वाला आयतन नहीं, आयतन एक घर का पर्यायवाची भी होता है, निकेतन और आयतन। तो खग का आयतन यानी खग अर्थात चिड़िया और आयतन माने घर, तो चिड़िया का घर अर्थात घोंसला, उसको कहते हैं खोता। इसके बाद खीर का होता है क्षीर, भगवान विष्णु क्षीर सागर में रहते हैं अर्थात दूध का सागर। इसके बाद खप्पर, खप्पर का खप्पर या खपड़ा का खरपर आप देख चुके हैं। खार का छार होता है, खलित का स्खलित होता है, खेत का क्षेत्र होता है और खेती का क्षेत्रित होता है, ठीक। इसके बाद खेल का खेला होता है और खैर का खदिर होता है। गलना का गलन होता है, गांठ का ग्रंथि होता है, ठीक, गांठ का ग्रंथि होता है। गागर का गरगर होता है, गाभिन का गर्भिणी होता है और गाहक का ग्राहक होता है, गुफा का गुहा होता है, गुसाई का गोस्वामी होता है, गूंजना का गुंजन होता है। यहाँ पे ये जो दिख रहा है ना ये वाला, ये इया है, वो भी आधी ऐसे। और उसके बाद गेंद का कंदुक होता है, ठीक, कंदुक जो है वो गेंद को कहा जाता है। गोत जो लिखा जाता है इसको गोत्र पढ़ा जाता है। गोत्र यानी किसी मनुष्य का मूल जो जन्म स्थान का उसके जनक या उनके जो मूल वंश के संस्थापक है उनके नाम पर चलने वाला वंशावली या परिवार, उसे कहा जाता है गोत्र। इस समूह का एक द्योतक होता है। और हर जाति में, मतलब खासतौर पे हिंदू धर्म में अगर देखा जाए तो चार वर्ण होते हैं, ये वर्ण व्यवस्था के आधार पे कहा जा रहा है, तो उसमें अलग अलग गोत्र होते हैं, एक ही वर्ण में बहुत सारे गोत्र होते हैं और ये भी ऊंचे और नीचे होते हैं, तो इसमें भी भेदभाव पैदा हो जाता है, ठीक है। ये ऋषियों के नाम पर हो सकते हैं या जो जन्मदाता है उनके नाम पर हो सकते हैं। तो फिलहाल गोत को गोत्र कहा जाता है। गांव में कहते हैं गोतिन दयादिन, तो वहां पे जो गोतिन शब्द है वो असल में गोत्रिन से निकला हुआ है। इसके बाद गोद का होता है क्रोड, ठीक, अर्थ की क्रोड यानी उसका केंद्र, तो वही गोद। उसके बाद गोरा का गौर होता है, गौरी पार्वती जी का पर्यायवाची है। तो जब वो भगवान शिव के आशीर्वाद से अपने दूधिया रंग में वापस आ गई, एकदम गोरा वाला रंग, गोरा चिट्टा, तो उनको गौरी कहा गया, नहीं तो एकदम से काली रूप धारण कर ली थी, मतलब एकदम श्यामा बन गई थी। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ देखिए नीचे, तो खैर तक हमने यहाँ देख लिया था। अब इसके बाद खोदना को देख लीजिए, छोदन होता है इसका, खुर का छुर होता है, खुर मतलब जानवरों का जो होता है। इसके बाद खुजली का खरजूर और खरजू दोनों होता है। खाना का खादन होता है, खान का खनी आपने देखा ही, खाट का खटवा होता है, खजूर का खरजूर होता है, खत्री का क्षत्रिय होता है और खांसी का कास होता है। कास मधु सिरप बहुत तेज प्रचार आता है टीवी पर, तो वो कास जो है वो खांसी का शुद्ध रूप है, तत्सम है। खाई का खाती होता है, खती भी कहा जाता है। इसके बाद यहाँ पर गोह का देख लीजिए, गोधा। अब पूछिए कि गोह क्या होता है, तो गोह जो है वो गिरगिट से बड़े साइज का एक रेप्टाइल होता है, माने सरीसृप होता है, और वो देखने में बिल्कुल मगरमच्छ जैसा दिखता है, लेकिन मगरमच्छ एक्चुअली होता नहीं है और थोड़ा छोटा होता है मगरमच्छ से, लेकिन उसकी पकड़ जबरदस्त होती है, मतलब उसके जो पंजे होते हैं जहाँ पकड़ लेंगे जल्दी छोड़ेंगे नहीं। तो इसीलिए पुराने जमाने में जब ऊंचे ऊंचे किले की दीवारों पर चढ़ना होता था शत्रुओं को, तो वो एक लंबे कपड़े के टुकड़े में गमछे टाइप में गोह को पूंछ से बांध देते थे और उसके बाद उछाल कर ऊपर फेंकते थे, तो वो जाकर दीवार से चिपक जाता था। अब वो वहां पे अपना जड़ जमा लेता था, माने एकदम चिपक जाता था, और उसके बाद उसी को पकड़ कर लोग चढ़ जाते थे, मतलब कपड़े उसके सहारे लोग ऊपर चढ़ जाते थे, बहुत मजबूत होते हैं। तो ऐसे होता है गोधा। इसके बाद बड़ी जहरीली भी होती है ऐसा माना जाता है, लेकिन बड़े सीधे होते हैं। और गौना सबसे जहरीला तो मनुष्य है, गौना का गमन हो जाएगा। द्विरागनम, यहाँ पे द्विरागनम, द्विरागमन के जो तौर पे तो द्विर और आगमन से बना हुआ शब्द है, और द्विर का मतलब है दो बार और आगमन का मतलब है आना, तो जो दोंगा बोला जाता है उसमें द्विरागमन कहते हैं, और एक बार है तो आगमन बोलते हैं, यानी गौना गमन। इसके बाद ग्यारह, ग्यारह का एकादश हो जाएगा, ग्वाला का गोपालक हो जाएगा, ग्वाल का गोपाल हो जाएगा, भगवान कृष्ण का एक पर्यायवाची है गोपाल। इसके बाद गर्मी का घर्म या ग्रीष्म हो जाएगा, ठीक है। घाम को घर्म कहा जाता है और गर्मी को ग्रीष्म कहा जाता है। यहाँ घाम नहीं लिखा है, घाम अगर तद्भव में रहेगा ना तो उसका घर्म हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, और गर्मी रहेगा तो ग्रीष्म हो जाएगा। गाड़ी का गार तो होता है, गाहक का ग्राहक होता है, इसमें कुछ ज्यादा है नहीं। गिनना का गणना होता है और गणेश का गणेश होता है, कुछ बहुत सीधे हैं और कुछ बहुत अच्छे हैं। इसके बाद गलत का गलत, गलत का गलत होता है, और गर्दन का ग्रीवा होता है, गेरू का गैरिक होता है। अब चलिए आइए ग पे, हालांकि ग वाला हम लोग यहाँ से देख रहे थे तो वो शुरू था। अब देखिए यहाँ पे गंवार का ग्रामकार होता है अर्थात ग्रामीण, गधा अर्थात गधा, इसका गर्दभ होता है, गवैया का गायक होता है, गांव का ग्राम होता है, गाय का गो होता है, गो माता, गड्ढा का गर्त होता है, गीत का हमने देखा है गृद्ध या गृद्ध होता है, गोबर का गोमय होता है, गुण का गुण होता है, गेहूं का गोधूम होता है और गहरा का गंभीर होता है। ठीक, अभी घ वाले को पहले कंप्लीट कर लेते हैं, तब घ में चलते हैं। ये नीचे कुछ दिया हुआ है, देखिए यहाँ गहरा का गंभीर हो गया, गाजर का गार्जर होता है, असल में गर्जर होता है, गार्जर नहीं होता है, गर्जर होता है। इसके बाद अब घ वाले की ओर चलते हैं। ग का हमने पूरा किया है। घ घ से पहले आप देख रहे हैं घड़ी है, तो घड़ी का घटिका होता है जो कि घट घट अर्थात समय के टुकड़ों को बताए। इसके बाद घी का घृत होता है, घर का गृह होता है, घास का, यहाँ देखिएगा घास का घात होता है।
इसके बाद घड़ा का घट होता है, घोड़ा का घोटक होता है, घाट का घट होता है, घरनी का गृहिणी होता है, घिन का घृणा होता है और घाम का घर्म होता है। अभी देखिए पीछे जो वो ग्रीष्म के बदले में घर्म दे दिया था तो वो गलत। यहाँ घाम का शुद्ध जो तत्सम रूप है वो घर्म होता है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ देखिए घाव से मतलब घ का कुछ और बचा हुआ है। घाव का घात होता है, घिसना का घर्षण होता है या घर्षण भी आप कह सकते हैं, दोनों हो सकता है। घुघची का गुंजा आपने पीछे देखा ही था, घूंघट का गुंठन या अवगुंठन दोनों हो सकता है। अब च से चाचा चौधरी और इसको देखते हैं। तो देखिए चबूतरा चबूतरा का चरबूतरा होता है, चतवाल भी लोग कहते हैं, चलेगा दोनों चलेगा। अब ये विकल्प में क्या दिया है इस पर डिपेंड करेगा। इसके बाद चक्का का चक्र होता है, चकवा का चक्रवाक होता है, ठीक। चाम का चर्म होता है, चख का चक्षु होता है, चमार का चर्मकार होता है, चना का चणक होता है, चोर का चौर होता है और चितेरा का चित्रकार होता है, चोरी का चौर्य होता है, चौरी का होता है, लेकिन चौर्य कहें तो ज्यादा सही है, जो चोर का कर्म है वो चोरी है, अर्थात चौर्य। इसके बाद अभी च से नीचे भी कुछ शेष हो सकता है, देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए कि चौ से, ये देखिए चोरी के नीचे चौ से चतु, चीता का चित्रक, ठीक, चीता का चित्रक। अब यहाँ पे चीता वो जानवर वाला चीता नहीं है, ये एक पेड़ का नाम है, इसको आग्रमास भी कहा जाता है। चीते का पेड़ जो होता है उसको आग्रमास कहते हैं। अभी आपने वाक्यांश के लिए एक शब्द वाले जो वीडियो है उसमें देखा होगा, चीते का पेड़ यानी एक औषधि युक्त पौधा होता है, उसको आग्रमास बोलते हैं, तो उसका शुद्ध रूप होता है चित्रक। इसके बाद चौपाया का चतुष्पद होता है, चोंच का चंचू होता है, चमड़े का चाम या चर्म होता है। इसके बाद चुल्लू का चुल्लूक होता है, ठीक, यहाँ आप देख रहे हैं। चूना का चूर्ण होता है, चकवा का चक्रवाक है, चबाना का चवर्ण है और चांद का चंद्र होता है। ये सब च से बनने वाले हैं। इसके बाद चांदनी आप देख रहे हैं चंद्रिका होता है, चार का चत्वारी होता है, चालीस का अभी चत्वारिंशत आपने देखा ना, उसमें प्रत्यय के तौर पे जोड़ रहे थे तो चत्वारिंशत हो जाएगा। चाहे का चक्षिते होता है, चाहे का चक्षिते होता है, चिड़िया का चटिका होता है, चिकना का चिक्कण होता है, चुन्ना का चिनौती होता है और चूमना का चुम्बन होता है, चुंबन होता है इस प्रकार से। और भी है चैत, चैत का चैत्र होता है, चैत जो है वो पहला महीना होता है, आप जानते हैं हिंदी महीने का। और उसके बाद चौंतीस का चतुर्त्रिंशत होता है, चतुस्त्रिंशत इस प्रकार से इसको पढ़ते हैं। और चौक का चतुष्क होता है, चतुष्क मतलब चतुष्कोणीय आकृति वाला अर्थात चौक, चौकोर। अभी च से बचा हुआ है, कुछ इधर वाले हैं उनको देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए शुरू से देखते हैं, चौखट, ये देख रहे हैं, चतुष्काष्ठ, चतुकाष्ठ इसको कहा जाता है। चौखट, खट मतलब यहाँ पे जो काठ है उसकी बात हो रही है, तो लकड़ी से बने हुए पहले के चौखटे होते थे। अब तो क्या है, पूरा लोहे का दरवाजा बनता है और उसमें जो फ्रेम है वो नीचे तक लोहे का होता था। लेकिन अभी जो पुराना जमाना होता था उसमें आप देखिएगा, और अभी भी कुछ लोगों को शौक है तो नी, नीचे का जो हिस्सा होता है वहां लकड़ी का चौखट ऐसे बनवाते हैं। तो ये जो चौखट होता है इसको चतुकाष्ठ बोला जाता है। इसके बाद चौथाई का चतुर्भागिक हो जाएगा, चौथा का चतुर्थ हो जाएगा, चौदह का चतुर्दश हो जाएगा और चौबीस का चतुर्विंशति हो जाएगा, चौरासी का चतुर्शीति हो जाएगा, चौरी का चामरी। अब पूछिए चौरी क्या होता है?
यहाँ जिज्ञासा होनी चाहिए ना, जो शब्द आपको समझ में नहीं आ रहे हैं। चौरी या चामरी जो होती है ना, चामरी इसका शुद्ध है, ये झलने वाला पंखा होता है। पहले के समय के जो रजवाड़े होते थे, बादशाह लोग होते थे, उनके कोई काम धंधा होता नहीं था, तो बहुत सारे गुलाम और सेवक पाल कर रखते थे, मतलब आराम से अपनी जिंदगी बिताते थे, पैसा रुपया होता था बढ़िया। तो जो सेवक होते थे वो मक्खियां उड़ाने का काम करते थे, मतलब इन्हें गर्मी ना भी लगे तो मक्खी मच्छर परेशान कर सकते हैं भाई। तो मक-, मक्खी मच्छर के लिए मॉर्टिन पहले के जमाने में होता नहीं था, तो ये हाथ में ऐसे पक्षियों के पंख से बना हुआ एक ऐसे पंखा लेकर घूमते थे। आप देखे होंगे ध्यान से तो सफेद सफेद गुच्छे जैसा एक झाबा जैसा पंखा होता है, जो कि पीछे से सेविकाएं ऐसे बस हिलाती रहती हैं, तो उससे हवा नहीं लगती है, बस उससे कीड़े मकोड़े बादशाह से दूर रहते हैं। तो उसी को चौरी या चामरी कहा जाता है। ये पंखा नहीं होता था, ये मक-, मक्खी मच्छर भगाने वाला एक औजार समझिए इसे। तो इसे आपने देखा। इसके बाद चौसठ का चतुष्षष्टि हो जाएगा, चौहत्तर का चतुस्सप्त, सप्ति हो जाएगा या सप्तति आप कह सकते हैं। इसके बाद चौबे का चतुर्वेदी होता है और चरित का चरित्र होता है। ये चौसठ और चौहत्तर को आप आराम से कर सकते हैं, मतलब आपको सत्तर की गिनती का जो प्रत्यय है वो मालूम रहेगा तो उसमें अपना जोड़ लीजिएगा, या साठ की गिनती का जो संस्कृत रूप है वो मालूम रहेगा तो उसमें आप अपने हिसाब से जो अंक है उसको जोड़ते जाइएगा संस्कृत में, आपका जो शब्द है वो बनता जाएगा। चरित का चरित्र हो जाएगा। इसके बाद आप चलते हैं इधर छह वाले को देख लेते हैं। तो छह से छाजन और छाजन का हो जाता है छादन, छति का क्षति होता है, मतलब यहाँ पे जो छह है वो इस प्रकार से रहेगा। छह का छठ होता है। इसके बाद छेद का छिद्र होता है, छकड़ा का शकट होता है, छत का छत्र होता है, ध्यान दीजिएगा, छत का छत्र होता है, छक्का का शटक होता है, ठीक, शटक होता है, और छठा का षष्ठ होता है। छत्तीस का षट त्रिंशत होता है, छत्तीस का षट त्रिंशत होता है, मतलब त्रिंशत अर्थात तीस और इसमें छह जोड़ दिया गया छत्तीस। षट पंचाशत यानी पंचाशत अर्थात पचास और षट जोड़ दिया गया यानी छह जोड़ दिया गया तो छप्पन। इसी प्रकार से षट विंशति हो गया और षट चत्वारिंशति हो गया। चत्वारिंशत मतलब चालीस और षट मतलब साठ, तो चालीस में साठ जोड़ दिया, माफ कीजिएगा, चालीस में छह जोड़ दिया तो ये हो गया छियालीस। इसी प्रकार से शकल जो है इसका हो जाएगा छिलका, शल्क मतलब भी छिलका होता है। छुरी का, छुरी को क्या कहा जाता है, छुरी का कहा जाता है। छेनी का छेदनी हो जाएगा। इस प्रकार से हम देख रहे हैं छह वाला। और भी है, छोड़ना का छोड़न होता है और छीन का छीड़ मतलब शुद्ध होता है तत्सम, और छोटा का क्षुद्र होता है। अब आगे चलते हैं, यहाँ देखिए छह से कुछ दो बचे हुए हैं, तो क्षोभ है इसका क्षोभ होता है और छिन का क्षण होता है। ज से देखते हैं तो ज से जीभ है, जीभ का जिह्वा हो जाएगा, जुगति का युक्त हो जाएगा, जंगला का वातायन होता है, जंगला जो है वो खिड़की को कहा जाता है, तो इसके कई सारे पर्यायवाची होते हैं, उसमें वातायन जो है ये शुद्ध पर्यायवाची है। इसके अलावा इसको अरबी में दरीचा भी कहा जाता है, दरीचे शक, और जो झरोखे होते हैं उसको गवाक्ष कहा जाता है। फिलहाल जंगला मतलब वातायन। इसके बाद जमाई जमात्री होता है, जत्था का यूथ होता है। अब यहाँ पे आप ये वाला यूथ मत समझिएगा, ये वाला यूथ नहीं है, ये यूथ है, मतलब ये शुद्ध संस्कृत का शब्द है। इसका मतलब होता है झुंड, टोली।
इसके बाद जौ जौ का यव होता है, जव नहीं होता है बल्कि यव होता है, य और व। इसके बाद जोबन का यौवन होता है, जमुना है तो इसका यमुना हो जाएगा। इसके बाद जब का यदा हो जाएगा, ठीक, जहां का यत्र हो जाएगा, जड़ का जटा हो जाएगा, जम का यम हो जाएगा और जनेऊ का यज्ञोपवीत है, जमहाई का जृंभिका हो जाएगा, ठीक। ये सब शब्द हैं और थोड़ा दिमाग में रखकर इसको चलना है। इसके बाद जमाई का जमाई, यहाँ जमाई या जमाई दिया है, जमाता भी होता है, जमात्री भी होता है, तो वो विकल्प पर निर्भर करेगा कि जमाता दिया है कि जमात्री, और दोनों अगर दिया है तो दोनों सही हो सकते हैं। अब ये प्रश्न कैसा आएगा उस पर सब कुछ निर्भर है। इसके बाद जलना का ज्वलन हो जाएगा, जवान का युवान या युवक हो जाएगा, ठीक, नौजवान यानी युवक या नवयुवक, और उसी प्रकार से युवान भी कह सकते हैं। अब चलते हैं झ की, झ की ओर, यानी ज वाला हमने देख लिया है, ज वाला अभी कुछ बचा हुआ है, इधर देखिए यहाँ पे जामुन का जम्बू हो जाएगा या जम्बुल भी लिख सकते हैं, जोत का ज्योति हो जाएगा, जन्म का जन्म हो जाएगा, जोधा का योद्धा होता है, जोधा अकबर, योद्धा, ठीक। उसके बाद जुआ का द्यूत होता है और युक्ति होता है, दोनों होता है। हालांकि द्यूत जो है वो ज्यादा सही है, लेकिन युक्ति ही तो होती है ये, तो युक्ति भी इसका तत्सम है। इसके बाद जिधर का जोधुर और जितना का जोको, अब ये जो, जोधुर और जोको से परेशान मत होइएगा, ये मूल शब्द है, माने मूल लैंग्वेज यही थी और उसी रूप से ये अवतरित हुए, इस रूप में आ गए। इसके बाद झ की ओर चलते हैं, झ में झट, झट को कहते हैं झटिति, यहाँ देख रहे हैं झरोखा का गवाक्ष जो मैंने बताया वो तो है ही है, जालक भी कहते हैं क्योंकि उसमें जाली लगी रहती है और जब सूर्य की किरणें उस पर पड़ती हैं तो अंदर लगता है कि जालियां नाच रही हैं, मतलब उसमें गति हो रही है। झरना का निर्झर होता है, झंडा का ध्वज होता है, झीना का जीर्ण होता है, झूठा का जुष्ट होता है, झावा का झामक होता है और झनकार का झणत्कार होता है, झणत्कार होता है, ये सुनने में शब्द काफी अच्छा है। इसके बाद अब ट की ओर चलते हैं, ट से टमाटर और ट से टकसाल, टकसाल यानी जहाँ पे सिक्कों की ढलाई होती है उसको टंकशाला कहते हैं, जहाँ पे टंकन का काम होता है। और टिटहरी का टिट्टी भी होता है और टूटने का त्रुटते होता है, त्रुटते, ठीक। इसके बाद ठ से ठाव और ठाव का जो शुद्ध तत्सम है वो स्थान है। और ज से अभी कुछ शेष बच गए, तो ज वाला इधर नीचे दिया है वो छूट गया था बीच में, उसको कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए जो का यह होता है, जमा का युवा होता है, जांग का जंघा होता है, जागना का जागरण होता है, जागरण होता है असल में, जाड़ा का जाड्य होता है, यहां थोड़ी समस्या है, जाड़ा का जाड़ जाड़े होता है, इस तरह से आप देखें तो इस ये ऐसे होता है, जाड़े होता है। और जाड्य शब्द जो है ना ये अलग है, थोड़ा सा उच्चारण का अंतर है, अर्थ बदल जाएगा। जाड्य मतलब होता है मूर्खता, जड़ता, तो जड़ता का जाड्य सही है, लेकिन जाड़ जाड़े जो है ये जाड़ा का होता है, इसको आप ध्यान ध्यान रखेंगे इसमें। आगे चलते, जाड्य शब्द दूसरा है, जाड्य मतलब मूर्खता या जड़ता। इसके बाद जाना का याति होता है, जानना का ज्ञान होता है, जजमान का यजमान होता है और जिसका यस्य होता है, ऐसे ज वाले कुछ बच गए थे, अभी नीचे भी दे रखे हैं। जेठ का ज्येष्ठ होता है, यहाँ देखिएगा, जैसा का यादृश होता है, जोगी का योगी होता है, जोड़ा का युक्त होता है, ऐसा दिया है।
और वापस चले आते हैं अब इधर, क्योंकि झ का हमने देख लिया था और ज वाले भी कुछ बचे थे उनको भी देख लिया था, ट का भी हमने देख लिया था, ठ वाला ठाव और स्थान भी देख लिया था, ड से देखना शेष था। तो देखिए ड का डंक, डंक का दंश हो जाएगा, डर का डाह और दर दोनों हो सकता है, डसना का दंशन हो सकता है, डाढ़ का यहाँ आप देख रहे हैं ढांड, तो ये डांड का दंड होता है, दंड होता है, डाइन का डाकिनी होता है, कहते हैं ना डाइन है, तो डाइन का डाकिनी होता है। इसके बाद डाढ़, डाढ़ का द्रंष्टा होता है, पेड़ की डाली को डाढ़ कहा जाता है। डाह का दाह होता है, ईर्ष्या की बात हो रही है। डेढ़ का द्वयर्ध होता है, यानी दो का आधा। इसके बाद आप देखें तो यहाँ ड्योढ़ा, ड्योढ़ा मतलब द्वयर्ध, वही चीज है, डेढ़ या ड्योढ़ा एक ही एक ही बात होती है, यानी एक दशमलव पांच की बात हो रही है, उसको कहा जा रहा है। दोनों होते हैं, द्वयर्ध इसका तत्सम है और दो उच्चारण इसके तद्भव के तौर पे देखे जाते हैं। इसके बाद ढ की ओर चलते हैं, ढ से ढाई और ढ ढाई का आपने देखा था अर्ध तृतीय होता है, ढीठ का धृष्ट होता है, इसमें कोई समस्या नहीं है। नेक्स्ट यहाँ देखिए ढीला, ढीला का शिथिल होता है, इसके बाद ढौचा लिखा हुआ है ना, तो ये ढौचा नहीं होगा बल्कि ढांचा होगा। यहाँ पे ढौचा नहीं है बल्कि ढांचा है, और ढांचा को कहा जाता है अर्धपंज, अर्धपंज ये इसका शुद्ध तत्सम है। ढौचा दूसरी चीज है, ढौचा अगर ऐसे स्वतंत्र शब्द के तौर पे आए तो ये एक पौधे का नाम होता है जो कि खाद के तौर पे इस्तेमाल होता है, इसको बायो फर्टिलाइजर कहा जा सकता है, मतलब इसे खेत में उगाकर छोड़ दिया जाता है, वहीं पर ये पकता है, सड़ता है, वहीं खत्म हो जाता है, मतलब खाद बन जाता है कंपोस्ट के तौर पे। और उसके बाद मिट्टी में ये बढ़िया गुणवत्ता पैदा कर देता है और नमी धारण करने की क्षमता बढ़ा देता है, तो नई पैदावार वहां पर की जाती है। इसको ढौचा या ढांचा कहा जाता है। फिलहाल यहाँ पे ढांचा है। इसके बाद त से देख लेते हैं, त वाला यहाँ पे मौजूद है। त से तब, तब का तदा होता है, तलवार का तलवारी होता है, तमोली का तांबूलिक होता है जो पान लगाने वाला पनवाड़ी होता है, तांबा का ताम्र होता है, तालाब का तड़ाग होता है, ताकना का तरकन होता है, ताव का ताप होता है, तिगुना का त्रिगुण होता है, तीन गुने वाला यानी त्रिगुण, और उसके बाद तिनका का तृण होता है। यहाँ आप देख रहे हैं ना, तिहाई का त्रिभागिका होता है, तीसरा भाग या तीन भाग, तेरह का तवकेर होता है, तिरछा का यहाँ समझाने के लिए बताया गया है, अलग अलग कर दिया गया है, तवकेर होता है, तिरछा का तिरश्च होता है, तीजा का तृतीयक होता है, तीखा का तीक्ष्ण होता है, तीता का तिक्त होता है, तीन का त्रीणी होता है, तीस का त्रिंशत होता है, तीसरा का त्रिशित होता है, और तुम का तुभ्यम होता है, तुभ्यम नमामि, तो तुम्हें नमामि यानी तुम्हें नमस्कार, इस प्रकार से। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ कुछ और शेष है। तो तुम का तुष्मे है, देखिए यहाँ पर तुझ का जो है तुभ्यम होता है और तुम का तुष्मे होता है, तू का त्वम, या यहाँ पे वैदिक शब्द अगर देखा जाए तो त्वम होता है और वैसे तू भी इस्तेमाल करते हैं। ये वैदिक जो लिखा है ना, ये वैदिक तत्सम नहीं है, ये समझाने का प्रयास किया गया है कि असल में त्वम जो है ये वैदिक शब्द है और उसी से बना हुआ है तू या तू। इसके बाद तैंतालीस, ठीक, तो चत्वारिंशत और त्रि उसके साथ जोड़ दिया, मतलब त्रि अर्थात होता है तीन और चत्वारिंशत मतलब होता है चालीस, तो चालीस में तीन जोड़ेंगे तो क्या आएगा, तिरालीस, जिसे कि तैंतालीस भी कहा जाता है।
इसके बाद तैंतीस, तो त्रिंशत मतलब होता है तीस और त्रि मतलब होता है तीन, तो त्रित्रिंशत मतलब तैंतीस, तीस में तीन जोड़ दिया, थर्टी थ्री यानी तैंतीस हो गया। इसके बाद तेईस में वही काम करना है, बीस में तीन जोड़ दीजिए तो त्रिविंशति हो गया। दस में आप तीन जोड़ेंगे तो तेरह बन जाएगा, इसीलिए त्रयोदश दिया है। तुरंत का त्वरित होता है, तेल का तैल होता है, तोंद का तुंद होता है, तो का ततः होता है, तोड़ना का त्रोटन होता है, और त्यों आप यहाँ देख रहे हैं ना ये, तो इसका तदैव होता है, तदा एवं लिखा है ना, तदैव होता है, इस प्रकार से, इस प्रकार से। इसके बाद त्योहार का तिथिवार होता है, तैसा का तादृश होता है। यहाँ तक हमने त वाले को देखा, अभी कुछ त वाले बच गए, यहाँ पे है। तपसी का, तापसी का तपस्वी होता है, तीतर का तित्तरी होता है, तीतर एक बड़े साइज का मुर्गे जैसा जीव होता है और इसके अंडे काफी फेमस होते हैं। इसके बाद तीरथ, तीरथ का तीर्थ होता है, तमचूर का ताम्रचूर्ण होता है, तकुआ का तर्कु होता है, तकली को तकुआ कहा जाता है, इस पे सूत को काता जाता है। गांधी जी से पूछेंगे तो ज्यादा अच्छा जानते होंगे। इसके बाद तरनी का तरणी होता है और तेडुल का तंदुल होता है। तरणी, तरणी, ये तरणी नहीं है, तरणी है, अर्थात नौका का पर्यायवाची, नाव को तरणी कहा जाता है जो कि तार दे अर्थात पार उतार दे। और तरणी जो है मतलब अड़ पे छोटी की मात्रा जब ऐसे लग जाती है तो वो सूर्य का पर्यायवाची बन जाता है तरणी। तरणी तनुजा तटतमाल तरुवर बहु छाए, तो वहां पर तरणी शब्द जो है वो सूर्य के लिए इस्तेमाल हुआ है। अब यहाँ पे तरणी जो है वो नाव का है। इसके बाद तेडुल या तंदुल, तंदुल जो है इसका शुद्ध है और तेडुल जो है वो तत्सम है, तद्भव है, मतलब तेडुल तद्भव है और तंदुल जो है वो तत्सम है। इसका मतलब क्या होता है? कच्चे चावल। सुदामा जब कृष्ण के, कृष्ण से मिलने के लिए गए थे तो उनकी पत्नी के पास कुछ था नहीं भेंट देने के लिए, तो वो कहीं कि खाली हाथ जाओगे उससे बेहतर है कि कुछ चावल घर में रखे हैं उसी को लेते जाओ। तो वो कच्चे चावल कुछ मुट्ठी भर रहते हैं, उनको एक फटी हुई पोटली में गठिया कर दे देती है, तो वो कच्चे चावल ही तंदुल कहलाते हैं या तंडुल कहलाते हैं। बाद में कृष्ण भगवान को पता लगता है कि वो चावल छिपा रहे हैं, तो वो छीन कर खाना शुरू कर देते हैं और जितनी मुट्ठी खाते हैं उतना ही उन्हें वरदान देते जाते हैं, ऐसे होता है। तो ये वाला। इसके बाद थ वाले को देखिए, थ का यहाँ से शुरू होता है थन, थन का स्तन होता है, गाय के थन से दूध निकाल रहे हैं तो गाय के स्तन से दूध निकाल रहे हैं। इसके बाद थल, थल का स्थल हो जाएगा, थंब या थंब जो है इसका स्तंभ हो जाएगा, था का स्थित हो जाएगा, थान का स्थान हो जाएगा, थामना का स्तंभन हो जाएगा, थोड़ा का स्तोक हो जाएगा, थाली का स्थाल हो जाएगा। ठीक, थाली का स्थाली या स्थाल दोनों होता है, बड़े साइज की है तो स्थाल हो जाएगा, छोटे साइज की है तो थाली हो जाएगा। थकान का शिथिल हो जाएगा, यहाँ आप देख रहे हैं थ से हमने देखा, और भी है थूनी, थूनी का थंबी हो जाएगा और थूरना का थुवर्ण हो जाएगा। आप इसके बाद आप द वाला देख रहे हैं, ठीक है, द वाला यहां से शुरू हो रहा है। द से पहले दूब है, दूब एक घास होती है, उसको दुर्वा कहा जाता है। दुर्वासा ऋषि का नाम इसी से दुर्वासा पड़ गया, क्योंकि वो जब पैदा हुए तो वो प्री मैच्योर चाइल्ड थे, मतलब समय से पहले उनका जन्म हो गया था। उसके पीछे भी एक घटना थी, उनकी माँ को एक राक्षस ले जा रहा था, तो वो माता जो है वो बचाओ बचाओ चिल्लाती हैं, कोई बचाने नहीं आता है, तो ये उनके गर्भ में रहते हैं, इन्हें गुस्सा आता है, ये जन्म ले लेते हैं ताकि ये माता की रक्षा कर सके। तो ऐसी कहानी है। तो जब पैदा होते हैं तो अभी समय से पहले इनका जन्म हो जाता है, तो इनके शरीर पर चमड़ी ही नहीं रहती, मतलब एकदम बहुत कमजोर रहते हैं। तो इनके माता पिता करते क्या है, इनके ऊपर दूब का लेप लगाते हैं रोज, और उसी दूब के लेप की वजह से इनकी चमड़ी और इनका जो पूरा शरीर है वो विकसित होना शुरू होता है। तो इनका नाम पड़ जाता है दुर्वासा।
अच्छा, इसके बाद दही, तो दधी इसका शुद्ध होता है। इसके बाद दाद का होता है दद्रु, दाद एक बीमारी होती है, मतलब चमड़ी का रोग होता है। इसके बाद दांत का दंत होता है, दीठ का दृष्टि आपने देखा है, दुबला का दुर्बल होता है, दबाना का दमन होता है, दस का दश होता है, दसवां का दशम होता है, दसवां का दशम होता है और दस का दश होता है। थोड़ा सा अंतर है दोनों में, इसको जानिएगा। इसके बाद दाई का धात्री या धाया होता है, यहाँ आप देख रहे हैं। दाख का द्राक्षा होता है, दोपहरी का द्विपहरी होता है, मतलब दिन का जो दूसरा पहर होता है उसको दोपहरी बोला जाता है। इसके बाद दाढ़ी का दृष्टिका होता है, दामाद का जमात्री होता है, दाहिना का दक्षिण होता है और दिया का दीपक होता है। इस प्रकार से इधर वाला तद्भव और इधर वाला तत्सम हम देख रहे थे। आगे चलते हैं और आगे जब चलते हैं तो इसमें दीपावली से स्टार्ट होता है, यानी दिवाली हम लोग बोलते हैं, असल में दीपावली होता है। दूज का द्वितीया होता है, महीने की जो दूसरी तारीख होती है उसको दूज कहते हैं, पहली तारीख को एकम कहते हैं। एकम, दूज, तीज, चौथ, पंचमी, छठ, ऐसे बोला जाता है। तो ये सब सामान्य बोलचाल के शब्द हैं। जो एकम होती है उसको प्रतिपदा कहा जाता है, जो दूज होती है उसको द्वितीया कहा जाता है, जो तीज होती है उसको तृतीया कहा जाता है, ऐसे ही बोला जाता है। ठीक, तो दूज का हो जाएगा द्वितीया। इसके बाद दूजा का द्वितीय, यहाँ कंफ्यूज मत होइएगा, दोनों दो चीज है। दूजा माने दूसरा, ठीक है, मेरे तो गिरधर गोपाल दूजा न कोई, दूसरा न कोई, तो दूजा वही दूसरा वाला दूजा है। दूजा का अर्थ है दूसरा, और दूज का मतलब है दूसरी तारीख। यहाँ पे व्यक्ति दूसरा नहीं, दूसरी तारीख, तिथि। तो दूज को कहा जाता है द्वितीया और दूजा को कहा जाता है द्वितीय। अब चलिए इसके आगे, तो दूध को देखिए, दूध का दुग्ध होता है, दूना का द्विगुण होता है, दूल्हा का दुर्लभ आप क्यों होता है ये पीछे बताया गया। दूसरा का द्विसृत होता है, इसे आप देखिएगा। देखना का दृष्ट होता है, देखना का दृष्ट होता है, और देवर का द्विवर होता है, दो का द्वौ होता है। द्विवर क्यों कहा जाता है देवर को? ये शब्द निकला है उस समय की परंपरा से जब स्त्री के पति की मृत्यु हो जाती थी तो उसके लिए पुनर्विवाह की अनुमति थी। उस जमाने में महिलाओं को पुनर्विवाह की अनुमति होती थी, लेकिन वह किसी बाहर वाले से विवाह नहीं कर सकती थी, उसे अपने पति के छोटे भाई से विवाह करना पड़ता था। पति का जो बड़ा भाई होता था वो तो पूजनीय होता था, जो जेठ होता था, लेकिन जो देवर होता था वो यहाँ पे पत्नी को, मतलब उस स्त्री को संरक्षण देने को तैयार होता था, तो दोनों विवाह कर सकते थे। ऐसी कहीं कहीं मान्यता दिखाई देती है। तो इसीलिए देवर को, मतलब ये जो देवर शब्द है ये निकल कर आया है, अर्थात द्विवर, दूसरा वर, अर्थात दूसरा पति। इसके बाद आगे चलते, दो से हो जाएगा द्वौ, मतलब दो जो है वो तद्भव शब्द है और इसका द्वौ हो जाएगा। दोना का द्रोण होता है, आचार्य द्रोणाचार्य जो थे उनको द्रोण क्यों कहा जाता था? क्योंकि उनको अगर देखा जाए तो उनके यहाँ पहले से ही बहुत ज्यादा गरीबी थी, मतलब वो जब हस्तिनापुर के संरक्षण में नहीं आए थे उससे पहले वो बहुत ज्यादा विपन्न थे। और उस समय जब इनका जन्म होता है, मतलब द्रोणाचार्य का जन्म होता है, तो बच्चे को लपेटने के लिए घर में कपड़ा तक नहीं रहता है। तो पत्ते का दोना बना के, बरगद के पत्तों का बड़ा बड़ा दोना बना के और उसमें बच्चे को लपेटा जाता है ताकि जो बाहरी ठंडी है उससे सुरक्षा की जा सके। तो उस दोने में लिपटे होने की वजह से इनको द्रोण कहा जाता है, ठीक। तो इसीलिए बाद में जब ये आचार्य बनते हैं, यानी धनुर्विद्या के निष्णात विद्वान बनते हैं, तो इनको द्रोणाचार्य कहा जाता है। तो अभाव में इन्होंने जीवन जिया था, लेकिन बहुत संघर्ष करके वो इस मुकाम तक पहुंचे थे। इसके बाद आगे चलते हैं, दोहरा। दोहरा का द्विधाश्रित हो जाएगा, द्विआवृत्ति या द्विधाश्रित जो शब्द है वो इस, इसमें इस्तेमाल होता है। इसके बाद दुपट्टे का द्विपट होता है, आप जानते हैं, दुबे यानी द्विवेदी जी।
और दृग का दृग हो जाता है, दृग नहीं होता बल्कि दृक होता है। दही का दैव होता है, कहते हैं दही जो है वो नाराज़ हो गए हैं, दही पर चले जाओ, दऊ पर चले जाओ लोग बोलते हैं। तो ये क्या है, ये दैव को इस्तेमाल, मतलब दैव के उच्चारण के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला शब्द है। इसके बाद दर्शन, दर्शन नहीं दिए, दर्शन नहीं दिए, ठीक। दाई का धात्री या धाया भी पीछे आपने देखा है, द वाला हम लोग लगातार देख रहे हैं। और दाढ़ का द्रंष्टा होता है, मतलब डाली, पेड़ की जो डाली होती है उसको कहा जाता है। धनिया को देखिए तो धनिया का यहाँ आप अगर देखें तो धनिका होता है, धान का धान्य होता है, धीरज का धैर्य होता है, धुआँ का धूम्र होता है, धुनी का ध्वनि होता है, धूल का धूली होता है, सब धन धूली समान। और धोना, धोना का धावन होता है, धावन सोडा आप पढ़ते हैं ना विज्ञान में, तो वो एकदम शुद्ध है, तत्सम रूप धावन सोडा। इसके बाद धरती का धरित्री होता है और धर्म का धर्म होता है। यहाँ तक हमने ध को कंप्लीट किया है और अब चलते हैं न की ओर। न से नेवला, और नेवले को कहा जाता है नकुल। पांडवों में एक नकुल नाम के पांडव भी थे, माद्री के पुत्र थे नकुल और सहदेव। तो नकुल मतलब होता है नेवला। इसके बाद नारियल, नारियल का नारिकेल होता है, नाच का नृत्य होता है, नासिका, ये देखिए नाक का नक्र भी होता है और नासिका भी होता है। अब ये विकल्प कौन सा वहाँ पर होगा ये आप जानिए, मतलब उसी के आधार पर तय करना है। इसके बाद नाखून, नाखून का नख होता है, नीम का निम्बा या निम्ब दोनों होता है। यहाँ तक हमने न को देखा है, अभी कुछ बचे हुए हैं, कुछ नहीं अच्छे खासे हैं। तो देखिए यहाँ पे नेह है, है ना, इसको जरा बड़ा किया जा सकता है। देखिए ये नेह है, नेह का स्नेह होता है, नंगा का नग्न होता है, नंदोई का नंद्राधिपति होता है, ननाद्रिपति होता है, मतलब ननद का पति। इसके बाद नया, नया का नव्य और नव दोनों होता है, नब्बे का नवति होता है, इसीलिए एकानवति, द्वानवति, त्रयनवति, इस प्रकार से मतलब इक्यानवे, बानवे, तिरानवे को पढ़ते हैं। तो ये चीज है। नवासी का नवाशीति होता है, असीति मतलब अस्सी, और उसमें नौ जोड़ दिया तो बन गया नवासी। इसके बाद नवासीति। नस का नस्या होता है, जो हाथ की नसें मतलब शरीर की नसें हैं उसको नस्या कहा जाता है। नहना का नखहरण होता है, अब बताइए कि ये क्या चीज है। नहना मतलब उस तरह चाकू होता था पहले के जमाने में, अब तो चाकू से नाखून काटते ही नहीं है। पहले के जमाने में जो नाई होते थे ना वो अपने पास उस तरह रखते थे, आज भी रखते हैं। तो वो वाला जो उस तरह होता था, घर घर जाकर बाल बनाते थे, तो बाल वाल काटने के बाद अच्छी चंपी करते थे, मतलब बढ़िया एकदम मालिश वगैरह, और हाथ और पैर के नाखून भी काटते थे। तो उनके पास जो उस रेजर या उस तरह होता था उसी से वो बाल भी काटने का काम करते थे, और नाखून जो हाथ और पैर के बड़े लोगों के होते थे उसको भी काटने का काम करते थे। इसीलिए उसका नाम होता था नखहरण, नख का हरण करने वाला। नख माने नाखून और हरण मतलब उसे दूर करने वाला, उसका हरण करने वाला। तो ये जो उस तरह होता था उसी को बोलते हैं नहना या नखहरण। अभी नहना जो है वो बाँस से बनता था पहले के जमाने में, मतलब ये दो तरह का होता था, एक नहनी होता था, एक नहना होता था। तो जो नाई वाला होता था वो लोहे का होता था, और एक बच्चों की नाल काटने के लिए यूज होता था तो वो बाँस से बनता था, बाँस का नुकीला होता था ताकि इन्फेक्शन ना हो, तो उसको भी नहना कहा जाता था। ये चीज। इसके बाद नहीं का न ही होता है, न अलग और ही अलग। इसके बाद लांघना का लंघन है, नाई का नापित होता है जो नाप कर बाल काटे। उसके बाद ना, यहाँ देखिए नाती, ये आप देख रहे हैं, नाती नाती का नप्त्री होता है, नाथ का नस्ता होता है। ये कुछ पल्ले नहीं पड़ा, ये वाला जो है थोड़ा गड़बड़ है, इसको जाने दीजिए। इसके बाद यहाँ पे निगलना, निगलने का निर्गलन होता है, ये शब्द युग में जो है ना ये सही नहीं है, नाथ वाला, इसको छोड़ दीजिए। निगलने का निर्गलन होता है, निठुर का निष्ठुर होता है, निडर का निर्दर होता है, निभाना का निर्वहन होता है, निन्यानवे का नवनवती होता है। निन्यानवे जो पढ़ा जाता है उसको नवनवती कहा जाता है। मतलब यहाँ पे नवती जो शब्द है वो नब्बे के लिए इस्तेमाल हो रहा है और नौ शब्द जो है वो नौ, यानी जो अक्षर नौ होता है उसके लिए यूज होता है। तो नब्बे में नौ जोड़ेंगे कितना आएगा, निन्यानवे आएगा, इसीलिए नव नवती इसको कहा जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं, न से और है, यहाँ निहाई आप देख रहे हैं, निहाई का निधाती हो जाता है। यहाँ आप देख रहे हैं निहाई। अब बताइए निहाई का मतलब क्या होता है? तो आप देखते हैं कि जो सुनार या लोहार होते हैं वो एक बड़ा सा पत्थर का टुकड़ा रखते हैं। जब उन्हें कोई चीज़, मतलब जैसे आप पायल का कोई चीज़ सीधा करवाना चाहते हैं या अंगूठी को छोटा करवाना चाहते हैं या कोई आभूषण आप ठीक करवाना चाहते हैं, तो उनको ये आवश्यकता होती है कि वो आभूषण को एक कड़ी चीज़ पर रखकर उसके बाद फिर छेनी हथौड़ी से ठीक करें। तो जो कड़ा सा आधार वो नीचे पत्थर का यूज करते हैं जिस पर कि रखकर वो ठोकने पीटने का, तराशने का काम करते हैं, उसको निहाई कहा जाता है। ये पत्थर होता है, ठीक। इसके बाद नीचा, नीचा का नीचे, नीचे का नीचे, और नींद का निद्रा, ये तो शुद्ध है वैसे भी, और नींबू का नींबू या नींबू भी कहते हैं, न्योता का निमंत्रण होता है, नयन का नयन होता है, और नयर, नैहर का ज्ञातृगृह होता है। नैहर मतलब मायका, तो उसका ज्ञातृगृह होता है। असल में ज्ञातृ जो है वो पिता को कहा जाता है, तो पिता का घर। इसके बाद नोचना का लुंचन होता है, नोन का लवण होता है, निबाह का निर्वाह होता है, ठीक, और नखत का नक्षत्र होता है। पहले के समय में महिलाओं की बड़ी बुरी गति होती थी, तो उनके लिए अपना कोई घर ही नहीं होता था। पति का घर पति गृह, ठीक, ससुर का घर ससुराल, और ज्ञातृगृह मायका, मतलब माँ का घर है तो मायका, ज्ञातृगृह अर्थात पिता का घर है तो वो पिता गृह हो गया, लेकिन उसका अपना कोई घर नहीं होता था, ऐसे होता था। आजकल ऐसा नहीं है और न होना चाहिए। अब इसके बाद न से हमने देख लिया यहाँ तक नक्षत्र तक, नखत और नक्षत्र। प से देखिए, प से पंख और प से पक्ष, मतलब पंख का जो शुद्ध तत्सम रूप है वो पक्ष होता है, पीठ का पृष्ठ होता है, पाक का पंख होता है, ये पड़ंक मत पढ़िएगा, पंख होता है, ठीक, ये, ये ऐसे है, अंग्या इसको पढ़ा जाता है, तो पंख है, पंख मतलब कीचड़। इसके बाद पलंग का पर्यंक होता है, पर्यंक इसको पढ़ते हैं, इसका उच्चारण क्या होगा, पर्यंक। इसके बाद पड़ोसी है तो पड़ोसी के तीन यहाँ तत्सम दे रखे हैं, अब ये विकल्प में जो आपको मिल जाए उसको चुन लीजिएगा, प्रतिवासी, प्रतिवेशी, प्रतिवेशमी, ठीक, ये तीनों पड़ोसी के पर्याय आप कह सकते हैं। और यहाँ चूंकि हम लोग तद्भव तत्सम देख रहे हैं तो ये तत्सम रूप है। आगे चलते हैं, यहाँ देखिए, यहाँ आप देख रहे हैं कि पूरा दिया है तो पूरे का पूर्ण या पूरक हो जाएगा, पाहुना का प्राघूर्ण हो जाएगा, पाहुना मतलब जो अतिथि होते हैं, संबंधी जिन्हें कहा जाता है, जो बिना तिथि बताए आ जाते हैं। पृथ्वी का पृथ्वी हो गया, पांव का पाद हो गया, पात का पत्र हो गया, पत्ता जिसको कहा जाता है, पक्षी या पंछी का पक्षी हो गया, पाती का पत्रिका हो गया, परेवा का प्रतिपदा हो गया। अब पूछिए कि प्रतिपदा क्या होता है, तो पीछे आपको प्रतिपदा बताया गया, महीने की जो पहली तारीख होती है, हिंदी महीने की जो पहली तारीख होती है उसको प्रतिपदा कहा जाता है, ठीक, जिसको कि एकम ऐसे बोलते हैं या फर्स्ट डे कहते हैं, फर्स्ट डे ऑफ मंथ, तो वो होता है प्रतिपदा।
इसके बाद आगे चलते हैं, पोता का पौत्र हो गया, पूत का पुत्र हो गया और पोती का पौत्री हो गया। परकोटा का परिकूट हो गया, पुतली का पुतलिका हो गया, परक का परीक्षा हो गया, परनाला का प्रणाल हो गया, परनाला माने गटर, बड़ा नाला, और परपोता का प्रपौत्र हो गया, परपोती का प्रपौत्री हो गया, परमारथ का परमार्थ हो गया, परस का स्पर्श हो गया, स्पर्श, परसों का परस्व हो गया, पराठा का परपट हो गया, पपड़ी युक्त होता है तो परपटी या पपड़ी, मतलब पपड़ी को परपटी कहते हैं तो उसी से बना है परपट, पराठे में परतें होती हैं, ठीक है। और पलड़ा का पटल हो गया, पलड़ा जो होता है उसको पटल कहा जाता है शुद्ध रूप में। यहाँ तक हमने देखा। ये जो तद्भव तत्सम आप पढ़ रहे हैं ये वर्तनी शुद्धि में भी बहुत काम देने वाला है। इसके बाद पाख से देखते हैं यहाँ पे, तो पाख का पक्ष हो जाएगा, पोखरा का पुष्कर होता है, पतला का प्रतनु होता है, पत्थर का प्रस्तर हो गया, पढ़ना का पठन, पियारा का प्रिय, पंगत का पंक्ति, पंद्रह का पंचदश, पकवान का पकवान, पकवान जो पका हुआ अन्न है। इसके बाद पक्का का पक्व होता है, पखवारा का पक्षवार होता है, यहाँ बीच में धन का निशान लगाकर इसलिए बताया गया है ताकि आप समझ सके, लेकिन ये एक में जुड़ा हुआ है पक्षवार, पक्षवार अर्थात पक्ष से युक्त। इसके बाद पगहा, पगहा का क्या हो जाएगा, प्रग्रह हो जाएगा। पगहा यानी जो बांधने के लिए पगही इस्तेमाल होती है, रस्सी, मोटी रस्सी होती है, जानवरों को बांधने के लिए यूज की जाती है, उसको कहा जाता है, तो उसको कहते हैं प्रग्रह। इसके बाद नीचे चलते हैं, यहाँ कुछ और है, जैसे पचपन आप देख रहे हैं तो पचपन का हो जाएगा पंच पंचाशत, पछतावा का पश्चाताप हो गया, पढ़ना का पतन हो गया, परिवा का प्रतिपदा ये क्या होती है आपने देखा ही, पड़ोस का प्रतिवेश होता है, जैसे पड़ोसी का प्रतिवेशी है वैसे ही पड़ोस का प्रतिवेश हो जाएगा। पढ़ का पट होता है, पतोहू या पुतोहू कहा जाता है तो इसका पुत्र वधु होता है, पत्ता का पत्र होता है, ये रिपीट कर गया है फिर से। और उसके बाद पंसारी का होता है पर्णशालिक, शालिक भी कहा जाता है और पर्णशालिक भी कहा जाता है इस प्रकार से। और पन्ना का होता है पर्ण, पपड़ी का परपटी, जैसे पराठे को आपने देखा ना उसमें पपड़ियां होती थी तो इसलिए उसको परपट कहा गया, तो वैसे ही पपड़ी को कहा जाता है परपटी। और पर का होता है ऊपरी। अब इसके बाद वापस ऊपर की तरफ पलड़ा तक हमने देख लिया था, उसके बाद नीचे पल्ला है तो पल्ला का क्या हो जाएगा, पल्ला हो जाएगा, यहाँ आप देख रहे हैं पसीना का प्रस्वेद या स्वेद हो जाएगा, पहचान का प्रत्याभिज्ञान हो जाएगा, पहना का पहनना का परिधान हो जाएगा, प्रहर पहर का प्रहर हो जाएगा, पूड़ी का पूपालिका हो जाएगा, ठीक है, पूपालिका। पहुंच का प्रभुत्व हो जाएगा, पांच का पंच हो जाएगा। इसको आप ऐसे लिखिए, ठीक है, और नहीं तो ऐसे लिखिए। अब ये वाली जो लिखावट होती है ना, मतलब जिसमें ईया का यूज किया जाता है, ये वाली जो अक्षर है इसको इस्तेमाल करते हैं और ये ऐसे लिखते हैं पंच। अब ये वाला प्रचलन से बाहर हो गया है, अब आमतौर पे हम लोग ये वाला लिखकर काम चला लेते हैं, मतलब ऊपर एक बिंदी लगा लेते हैं, लेकिन शुद्ध यही है पंच, तो वो वाला है पांच। इसके बाद पांत का पंक्ति, पंगत जिसको कहा जाता है। इसके बाद पान का पर्ण हो गया, पाना का प्रापण हो गया, यहाँ आप देख रहे हैं पानी का पानीय हो गया, ये तद्भव तत्सम है असल में ना, तो यहाँ पे जो तत्सम और तत्सम रूप इसका है मूल रूप से उसको हम लोग देख रहे हैं। पुहुप या जो फूल होता है इसको पुष्प कहते हैं, पाहन का पाषाण होता है, पिटारा का पिटक होता है, यहाँ आप देख रहे हैं जैसे विनय पिटक, त्रिपिटक आप पढ़ते हैं। और पिसन का पिषण होता है, पिषण होता है, पीसना, पीछे की तरफ यानी पश्चात। पिता का पितृ होता है, और भी है इसमें। यहाँ देखिए, पीठी का पिष्टिका होता है, पीढ़ा का पीठ होता है, पीढ़ी का पीठिका होता है, ठीक, पीढ़िका या पीठिका होता है। और पीला का पीत होता है, पुजारी का पूजाकारी होता है, पीपल का पिप्पल होता है और पुआ का पूप होता है। पुआ होता क्या है, तो ये मीठे मतलब आटे में गुड़ डालकर और उसको तल कर बनाया जाने वाला एक मीठा पकवान होता है। इसके बाद आगे चलते हैं। इसके बाद आप यहाँ देख रहे हैं पूरब, पूरब का पूर्व हो जाएगा, पुराना का पुराण या पुरातन दोनों हो सकता है, पूंछ का पुच्छ हो जाएगा, पूंजी का पुंज हो जाएगा, पूछना का परीक्षण हो गया, परीक्षण होता है असल में, पूस का पौस हो गया, पैंतालीस का पंच चत्वारिंशत हो गया, चत्वारिंशत माने चालीस और पंच मतलब पांच, तो चालीस में पांच जोड़ दिया पैंतालीस हो गया। पंच त्रिंशत, त्रिंशत मतलब होता है तीस और पंच मतलब पांच, तो तीस में पांच जोड़ा पैंतीस हो गया। इसके बाद पैर का पदिर भी होता है, पद भी होता है, दोनों जो विकल्प में रहे वो आप चुन लीजिएगा। नेक्स्ट पोथी, पोथी का पुस्तक, पौन का पवन और पौना का पादोन। पौना जो यहाँ आप देख रहे हैं ना, ये पादोन इसका शुद्ध होता है। ये असल में एक नाप का, नाप की इकाई होती है या नाप की यूनिट कही जा सकती है। मतलब पौना किसी चीज का पंद्रह कम, पंद्रह अनुपात कहा जा सकता है, या इसे सरल भाषा में आप कहिए कि एक चौथाई कम, मतलब पूरी चीज है उसमें से एक चौथाई आपने निकाल लिया, बाकी जो दो तिहाई है वो शेष है। तो ऐसी स्थिति में मतलब जो उसका तिहाई हिस्सा है वो बचा हुआ है, तो एक पार्ट आपने निकाला तो ये पौना हो गया, जिसे कहते हैं पौने नौ बज रहा है, पौने दस हो रहा है, तो वो वाला पौना है और इसको पादोन कहा जाता है। प्यास का पिपासा हो गया, पैदल का पदाती हो गया, पुरुषार्थ का पुरुषार्थ होता है, पाँव का पाद होता है और पापड़ का परपट होता है। पहला का प्रथिल हो गया, पहले का प्रथम या प्रथिल दोनों हो सकता है, ध्यान दीजिएगा। पहर का प्रहर होता है और पसीने का प्रस्विन्न नहीं होता है, स्वेद होता है। पसीने का प्रस्विन्न नहीं होता है, पसीने का स्वेद या प्रस्वेद हो सकता है। प्रस्विन्न मतलब होता है पसीने से तरबतर, शब्द के फर्क होते हैं यहाँ। इसके बाद फ से अगर देखा जाए तो फटकरी, फटकरी का स्फटिक होता है, ये असल में फटकरी नहीं है बल्कि फिटकरी है, और जिसे कि आर्म्स कहा जाता है। इसका लंबा चौड़ा फार्मूला होता है, पोटाश फिटकरी का आपने फार्मूला रटा होगा। फूलना का फुल्लन होता है या फुल कहते हैं फूला हुआ। फंदा का पाश होता है, तभी तो आपने देखा पीछे पाशिका फांसी को कहा जाता है। फरुआ यानी फरसा जो होता है, खोदने के लिए जमीन इस्तेमाल किया जाता है, उसको परशु कहते हैं, भगवान परशुराम, क्योंकि उनके पास फरसा रहता था। और फांसी का पाशिका होता है, फागुन का फाल्गुन होता है, फुर्ती का स्फूर्ति होता है, फूटना का स्फुटन है, फूल का फुल है, पुष्प भी कहते हैं, फोड़ा का स्फोट होता है और फेफड़ा का फुफ्फुस होता है। तो विज्ञान में बहुत सारे शब्द आप पढ़ते हैं जो कि एकदम विशुद्ध संस्कृत भाषा से लिए गए और इसीलिए वो क्लिष्ट हो जाते हैं। इसके बाद अब ब की ओर चलते हैं, तो नीचे अभी कुछ बचा था शायद, फ तक हमने देखा था, ब से यहाँ नीचे दो स्टार्ट हो गए। देखिए यहाँ पे बजरंग, बजरंग यानी जिसके कि अंग वज्र के बने हुए हैं अर्थात बजरांग। बहिन का भगिनी हो गया।
यहाँ आप देख रहे हैं ब से और भी है तो बहनोई का हो जाएगा भगिनीपति, बहन को भगिनी कहा जाता है तो उसका पति यानी भगिनीपति। बाँस का वंश या वंश दोनों हो सकता है, यानी यहाँ चंद्र बिंदु और जो एकमात्र बिंदु है उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। बछड़ा का वत्स होता है, बाघ का व्याघ्र होता है, ठीक है। व्याध जो है वो शिकारी के लिए इस्तेमाल होता है और व्याघ्र जो है वो बाघ के लिए इस्तेमाल होता है। थोड़ा सा इसमें अंतर है, ध्यान दीजिएगा। बावली का वापी होता है, बावली यानी जो सीढ़ीदार कुआँ होता है उसको कहा जाता है, इसको राजस्थानी भाषा में वाब कहा जाता है। तो आप देखते हैं कि एक नोट के पीछे रानी की बाव छपी है विश्व धरोहर के तौर पे, तो रानी की बावड़ी का उस पर चित्र बना हुआ है, ठीक है। वो कौन से कीमत का नोट है वो आप जानते हैं फिलहाल। तो रानी की बाव यानी बावली, बावड़ी, और ऐसी बावड़ियाँ जो है वो सूखे इलाकों में ज्यादा बनती थी जहाँ पे बहुत गहराई से पानी निकलता है, मतलब पानी एकदम सहज नहीं होता। तो जब ज्यादा गहराई होती है तो उसमें डोल डालकर और खींचकर पानी आप कब तक निकालेंगे। तो ये व्यवस्था की जाती है कि सीढ़ीदार पूरे कुएँ बनाए जाते हैं, उसमें कुएँ में आप नीचे उतरकर पानी वहीं पर यूज कर सकते हैं, ऐसी सिस्टम होती है। और बड़ी बड़ी जो रजवाड़ों की बावड़ियाँ होती थी उसमें तो कपड़े बदलने और कपड़े सुखाने की भी जगह होती थी, मतलब उसमें अंदर कमरे बने होते थे, काफी अच्छी होती थी। तो ये हो गया। इसके बाद बनारस का वाराणसी हो गया, बहू का वधु होता है, बाघ का वाटिका होता है, बुरा का विरूप होता है, बत्ती का वर्तिका होता है, बिजली का विद्युत होता है, ये सब चीजें हैं, ठीक। बढ़ई का वर्धकिन या वीर्ध दोनों होता है। अब ये क्या विकल्प में है उस पर निर्भर करता है। बैल का वृषभ भी होता है, बलिवर्द भी होता है, शूकर बलिवर्द, इस प्रकार से आप देखते हैं। इसके बाद बेटा का वत्स, बिच्छू का वृश्चिक, बिच्छू का वृश्चिक, बटेर का बर्तक। इसके बाद ब्याह का विवाह, बादल का वारिद, बादल का वारिद। इसके बाद बटना, वारी को देने वाला, वारी मतलब क्या होता है? पानी, और द मतलब दाता, तो वारी का दाता अर्थात वारिद मतलब पानी को देने वाला, बादल पानी बरसाते हैं। बटना का बंटन होता है। इसके बाद नीचे देखिए बंदर का वानर होता है, बकरा का आप देखें, ये देखिए बकरा, तो बकरा का वक्रर या वर्कर होता है, बखान का व्याख्यान होता है, बगुला का वक होता है, बच्चा का वत्स होता है, बछड़े का भी वत्स होता है और बच्चे का भी वत्स होता है, ठीक। इसके बाद बड़, बड़ का वर होता है और बड़ का वर होता है। उसके बाद बड़ा का वृत्तक होता है, बढ़ना का वर्धन होता है, बत्तीस का द्वात्रिंशत होता है। ये गिनती वाला तो आप समझ लीजिए, इसमें आप जो दसवां हिस्सा है उसको रट लेंगे ना तो उसमें आप एक दो जोड़कर बना सकते हैं, जैसे एक, एकम द्वौ, इस प्रकार से। तो त्रिंशत मतलब तीस हो गया, उसमें द्वा जोड़ लिया तो द्वात्रिंशत हो गया, मतलब बत्तीस। बनिया का वणिक होता है, पंसारी का पणेशालिक होता है, बनिया का वणिक होता है। बयालीस का द्वा चत्वारिंशत हो जाएगा, निश्चित रूप से चत्वारिंशत मतलब चालीस, द्वा जोड़ दिया बयालीस हो गया। बयासी का द्वाशीति हो जाएगा, अशीति मतलब अस्सी और द्वा मतलब दो, तो अस्सी में दो जोड़ दिया बयासी हो गया। बरसना का वर्षण होता है, जिसे कि प्रेसिपिटेशन कहा जाता है। उसके बाद बरस का वर्ष है, बरस मतलब कहते हैं अब के बरस, ठीक, तो अब के वर्ष यानी अब के साल। इसके बाद बारात का वर यात्रा होता है, बसेरा का वासगृह होता है और बहत्तर का द्वा सप्त सप्तशती होता है, ठीक। सत्तर, सप्तशती मतलब सत्तर तो उसमें द्वा जोड़ दिया बहत्तर, सत्तर दो बहत्तर। इस प्रकार से हम देख रहे हैं, आगे चलते हैं। बहिरा का बधिर होता है, बहुत का बहुत्व होता है, बहेड़ा का विभीतक होता है, बांका का वक्र होता है मतलब तिरछा। उसके बाद बांसुरी का बंशी होता है, बांझ का बंध्या होता है, बाँध का बंध होता है, बांधना का बंधन होता है, बाह का बाहु होता है, बाईस का द्वाद्विंशति होता है। हो सकता है कि ये अक्षर आपको दिखाई ना पड़ रहे हो, इसे बड़ा कर लीजिए, देखिए ऐसे अब दिख रहा है ये वाला, ये जो कुछ है ना छोटे छोटे लिखे गए हैं, इसमें बाँध का बंध होता है, बांझ का बंध्या होता है, बांसुरी का वंशी होता है, बांका का वक्र होता है, बांधना का बंध होता है और बाह का बाहु होता है। इसे वापस छोटा कर लेते हैं ताकि और भी दिखाई दे। देखिए इसके बाद अब इसमें नीचे चलते हैं, बाईस, यहाँ आप देख रहे हैं ये बाईस, बाईस का द्वाविंशति हो जाएगा, बाजा का वाद्य हो जाएगा और बाट का वर्तम हो जाएगा, बाट का वर्तम हो जाएगा। बाट मतलब क्या होता है? रास्ता, बटोही, वही वाला। इसके बाद बाटी का वाटिका हो जाएगा, बाड़ी का वाटिका हो जाएगा, कहते हैं ना बाड़ी है तो बाड़ी मतलब वाटिका। बात का वार्ता होगा, बानवे का द्वानवती होगा, बाया का वाम हो जाएगा, बार का वार हो जाएगा, बार का द्वार हो जाएगा, बार का वार हो जाएगा। कहते हैं ना इतबार, सोमवार बोल देते हैं, वार नहीं बोलते, बार बोल देते हैं, तो बार नहीं होता बल्कि वार मतलब दिन होता है। और ये वाला जो बार है, कहते हैं कि घर बार छोड़कर चले आए हैं, घर बार छोड़ दिया, संन्यासी हो गए। तो बार का मतलब होता है दरवाजा और घर मतलब मकान, तो घर और दरवाजा अपना त्याग दिया है, मतलब अपने स्थान को छोड़कर ये पलायन कर गए। तो वो वाला बार है, दरवाजे वाला बार है, तो इसको द्वार शुद्ध रूप में कहा जाता है। और बारह का होता है द्वादश, मतलब दस मतलब होता है दस यानी टेन, और इसमें आपने टू और ऐड कर दिया तो बन गया ट्वेल्व यानी द्वादश या बारह जिसे आप कहते हैं। इसके बाद बालू, बालू का बालू का हो जाएगा बावन का द्वा पंचाशत हो जाएगा, पचास में दो जोड़ दिया बावन आ गया। और देखिए बावला, बावला का कहते हैं, कहते हैं अरे बावला हो गया तो बातुल हो गया है, वातुल कहा जाता है। इसके बाद बाहर का यहाँ पे देखिए बहिर हो जाएगा, और बासठ का द्वाषष्टि हो जाएगा, षष्टि मतलब साठ और द्वा मतलब दो। बिकना का विक्रयण हो जाएगा या विक्रय भी कह सकते हैं। बिगाड़ का विकार हो जाएगा, बिनती का विनती हो जाएगा, बिंदी का बिंदु हो जाएगा, ठीक, बिंदी का बिंदु हो जाएगा। बीघा का विग्रह होता है बंटवारा, और बीत का व्यतीत होता है, बीच का वर्त्म होता है, बाट और बीच दोनों का है, सही है। इसके बाद बीस का विंशति है, बीधना का वेदन है, बुआ का पितृ स्वशा होता है यानी पिता की बहन, और बुढ़ा का वृद्ध होता है, बूंद का बिंदु होता है। यहाँ तक देखा, अब चलते हैं आगे। आगे का मतलब इधर वाले में देख लेते हैं, इधर वाला शेष था ना। तो बूझना का होता है बुद्धते, यहाँ देखिएगा बूझना का होता है बुद्धते। बूटी का होता है वृत्तिक, बेल तद्भव है उसका तत्सम होता है बिल्व, बिल्व पत्र। बेर का होता है बदरी, और बैठ का होता है उपविष्ट, बैन का होता है वचन, बोना का होता है वपन, और बौना का होता है वामन, ठीक। इस प्रकार से ये तद्भव तत्सम रूप हम देख रहे थे। इसके बाद अब भ वाला देख लेते हैं। तो भ से पहले भुआल है, भुआल का होता है भूपाल अर्थात पृथ्वी का राजा, पृथ्वी का सम्राट। इसके बाद भादो, भादो एक हिंदी महीना है, कहते हैं सावन भादो उमड़ आया है, तो इस समय बरसात बहुत ज्यादा होती है और कृष्ण भगवान का जन्म इसी महीने में हुआ था, तो भादो ये भाद्रपद कहलाता है। इसके बाद भौं, भौं का भ्रू भी होता है और भ्रिकुटी भी होता है। असल में एक भौं रहेगी तो उसको भ्रू कहा जाएगा, एक वचन हो गया, और दोनों मिल गई तो भ्रिकुटी हो गई। और दोनों में से जो बीच का हिस्सा होता है ना, जैसे यहाँ आपकी भौं है, यहाँ आपकी भौं है, तो यहाँ जो बीच का मस्तक पे तिलक लगाने वाला पार्ट है, इसको त्रिकुटी कहा जाता है, मतलब दोनों भ्रिकुटी के बीच का स्थान। इसके बाद नेक्स्ट भंवर को देख लीजिएगा, यहाँ है भंवर का भ्रमर हो जाएगा, भगत का भक्त हो जाएगा, भेड़िया का वृक होता है, ठीक, भाई का भेड़िया का वृक होता है। इसके बाद भाई का भ्राता या भ्रातृ होता है, भरोसा का वराशा या परवश्यता होती है, मतलब दूसरे की आशा। इसके बाद भतीज का भ्रातृव्य होता है, यानी जो भ्राता से पैदा हुए हों। और भालू का भल्लूक होता है, भतीजे बड़े प्यारे होते हैं। और भालू का भल्लूक होता है, भत्ता का भक्त होता है, यहाँ तक आपने देखा। भला का भद्र होता है, भंडार का भांडागार होता है, ठीक, भांडे रखने की जगह, भांड मतलब बर्तन। इसके बाद भट्टी का भ्रष्टिका होता है, भभूत का विभूति होता है, भांजा का भागिनेय होता है, भागिनेय यानी जो भगिनी से उत्पन्न हुआ हो, अर्थात बहन का बेटा, वो क्या कहलाएगा, भांजा। इसके बाद भांड का भंड या भट्ट होता है, ठीक, ये भंड क्या करते हैं, ये मनोरंजन का काम करते हैं, विदूषक होते हैं। भाड़ा का भाटक होता है, कहते हैं कि माल भाड़ा बढ़ गया है, रेलगाड़ी का भाड़ा बढ़ गया है, तो वो भाटक होता है। इसके बाद भाप का वाष्प होता है, भाभी का भ्रातृजाई या भ्रातृवधु होता है, भावज का भ्रातृजाया आया, देखिए भाभी या भावज एक ही चीज है, ठीक, तो दोनों का मतलब एक ही है, तो वही तत्सम भी एक ही होगा, भ्रातृजाया या भौजाई जिसे कहा जाता है। अब नेक्स्ट आगे चलते हैं, यहाँ देखिए भैंसा, भाभी के नीचे भैंसा, तो <laughs> भैंसे का होता है महिष। भिरवारी या भिखारी जो होता है ना, इसका भिक्षाकारी होता है, भीख मांगने वाला, भिक्षा मांगना जिसका काम है वो है भिक्षाकारी अर्थात भिखारी। भी का होता है अपि, भीख का होता है भिक्षा, भीतर का होता है अभ्यंतर, अभ्यंतर तत्सम है और भीतर उसका तद्भव है, और भूख का होता है विभुक्षा, भूख का क्षुधा भी होता है, बुभुक्षा भी होता है। अब ये इस बात पर डिपेंड करता है कि भूख कैसी है, बहुत तेज भूख है आप कुछ भी खा खा सकते हैं, और ऐसे सामान्य सी भूख लगी है आप थो, थोड़ा बहुत जो स्नैक्स है उसको लेकर अपना काम चला सकते हैं या टाल भी सकते हैं। तो अगर सामान्य भूख है तब तो उसको क्षुधा कहेंगे, लेकिन अगर बहुत भयंकर भूख लगी है और आप खाने के लिए कुछ भी करने को तैयार हो गए हैं तो वो बुभुक्षा कहलाएगी। चलते हैं आगे, इसे जरा छोटा कर लिया जाए। देखिए यहाँ पे भूषण लिखा हुआ है ना, भ से अभी कुछ बच गया था, यहाँ देखिएगा भूषण, भूषण हो जाएगा, भूसा का बुश हो जाएगा, जो धान की भूसी होती है। अब इसके बाद यहाँ देखिए भेस, भेस का वेश हो जाएगा। और जो अनाज होते हैं ना गेहूं और धान, उनको जब काटा जाता है और उसकी मड़ाई होती है, मतलब उसमें से दाना अलग किया जाता है, तो उसके बाद जो अपशिष्ट निकलता है उसमें भूसा, सरकंडे निकलते हैं और पुआल निकलता है। जैसे धान का है तो पुआल निकल जाएगा, ऐसे निकलता है। तो भूसा जो है वो गेहूं से निकलता है। अभी इसके बाद भौरा का हो जाएगा भ्रमर। इसके बाद मूदना, अब म से शुरू हो रहा है, म से ढेर सारा है तो देख लेते हैं। इसमें म से अगर देखा जाए तो मूदना का मुद्रण हो जाएगा, मूद रहे हैं किसी चीज को यानी बंद कर रहे हैं तो मुद्रण कर रहे हैं उसका। इसके बाद मीठा, मीठा का मिष्ट होता है, मक्खी का मक्षिका होता है, मग का मार्ग होता है, मुंह का मुख होता है, मछली का मत्स्य होता ही है, आप जानते हैं। बहुत सारे इसमें से आप परिचित हैं, कुछ को नहीं जानते हैं। मिष्ठान का देखिएगा तो मिष्ठान का मिष्ठान ही होता है, मिष्ठान नहीं होता है। देखिए ठ नहीं होता है यहाँ पे, जो ठ लिखा है ना मिष्ठान, वो नहीं होता है बल्कि ट होता है, मिष्टान्न होता है। ये थोड़ा सा अटपटा लग सकता है लेकिन तत्सम इसका मिष्टान्न है। इसके बाद मोर का मयूर होता है, मठिया का मठ होता है, माथा का मस्तक होता है, मसा का मशक होता है अर्थात मच्छर, माला का मानिक होता है, मंडुआ का मंडप होता है, मक्खन का मृक्षण होता है, मजीठ का मंजिठ होता है, और ये मंजिठ है क्या, तो ये एक वृक्ष का नाम होता है। मच्छर का मत्सर भी होता है, मशक भी होता है और मत्सर भी होता है। अब ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप इसमें से कौन सा चुनेंगे, दोनों दिमाग में रखिएगा जो पूछा जाए। इसके बाद मढ़ना का मंडन होता है, ठीक है, यहाँ आप देख रहे हैं। उसके बाद मट, यहाँ पे मट्टी है, ये मट्ठी नहीं है मट्टी है, मतलब मिट्टी, तो इसका मृतिका हो जाएगा। मदारी का मंत्रकारी आप देख ही चुके हैं, मरने का मरण होता है, मशहरी का मशकहरी होता है, मसान का शमशान होता है और महंगे का महार्ध होता है, महार्घ होता है, ये आपने देखा है। साथ में महावत है तो महापात्र इसका होता है, महुए का मधुक होता है, यहाँ आप देख रहे हैं। माँ का मातृ या मात्रा माता होता है, मैहर या नैहर जो होता है इसको मातृगृह कहा जाता है। मांगने का मार्गण होता है, माखन का मृक्षण भी होता है, माई का मातृ या मात होता, हो सकता है, मिर्च का मरिच होता है, मिर्च का मरिच होता है। अब यहाँ पे मिर्च वो लाल मिर्च और हरी मिर्च नहीं है, जो वास्को डिगामा व्यापार करके ले गया था यहाँ से, वो वाली काली मिर्च है, उसी की बात हो रही है, तो वो मरिच है, उसको मरिच बोलते हैं, ठीक। और देहात में आप चले जाइए तो ऐसे भी जो बुजुर्ग लोग हैं उसको मरिच ही बोलते हैं, कहते हैं अदरक और मरिच डाल के चाय बनावे की चाहिए, तो वो जो मरिच होती है ना वो काली मिर्च को बोलते हैं, तो वो शुद्ध ही बोलते हैं। अब इसके बाद आगे चलते हैं, आगे का मतलब इधर वाले को देख लेते हैं, म से अभी शेष था ना, तो ये देखिए मिठाई, मिठाई का मिष्ठी या मिष्टान्न होता है, ट होता है, ध्यान दीजिएगा, ठ नहीं होता है। और मिट्टी का मृतिका आप देख ही चुके हैं, मीत का मित्र होता है, मुआ का मृत होता है, मुखिया का मुख्य होता है, मुझे का महियम होता है, महियम, और मुट्ठी का मुष्टि होता है, मूड का मुंड होता है, मूंग का मुंग्र हो, मुंगद होता है, मुंगदल ऐसे बोलते हैं ना, तो मूंग, मूंग जो है दलहन होता है, और मूछ का श्रमशु होता है। इसके बाद मूठ का आप देख रहे हैं मुष्टि होता है, यहाँ आप देख लीजिए मेह का मध्य होता है, मेह का मेघ होता है, मेढक का मंडूक होता है, मैल का मल होता है, मोती का मौक्तिक या मुक्ता होता है, मोर का मयूर हो ही चुका है, मोर का मुकुट होता है, ठीक, मोर का आ, मोर का मुकुट होता है। इसके बाद मौसी यहाँ आप देख रहे हैं नीचे, तो मातृश्वसा यानी माता की बहन, जैसे पितृश्वसा जो थी वो बुआ थी, वैसे ही मातृश्वसा जो है वो माता की बहन अर्थात मौसी। इसके बाद आप देखिए इसमें मगर, मगर का मकर हो जाएगा, मगर यानी मगरमच्छ, तो उसका हो गया मकर। इसके बाद मौत का मृत्यु, मानुष का मनुष्य, मकड़ी का मरकटी भी होता है और ऊर्ण नाभ भी होता है। ऊर्ण नाभ इसलिए कहा जाता है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि इसकी नाभि से ऊन निकलता है, ऐसे पहले के लोग कहते थे। वो रेशा होता है इसके जो लार से उत्पन्न होता है, जिससे वो जाला बिनती है।
इसके बाद मांग का मार्ग हो गया, यहाँ आप देख रहे हैं माखन का मृक्षण हो गया, माई का मातृ या मात हो गया। इस प्रकार से आप देखें एक शब्द के बहुतेरे तत्सम हो सकते हैं, तो जैसा विकल्प में रहेगा उसके हिसाब से आप स्वविवेक से निर्णय लीजिएगा। देखिए य से, तो य से यहाँ पे तीन ही है, यह है, यह का एश हो जाएगा, यहाँ का अत्र हो जाएगा, यो का एवं हो जाएगा। र से चलिए, र से रुपया, रोपया होता है, रोपया होता है या रुपये का इसको कहा जाए तो ज्यादा बेहतर। इसके बाद रूखा, रूखा का रुक्ष होता है, रोटी का रोटी का होता है और रुखाई का रुक्षता होता है। ठीक, आगे चलते हैं रसोई, रसोई का रसवती होता है, जहां पे रसों का सृजन किया जाता है, खाने में रस होता है। इसके बाद रखना का रक्षण होता है, रत्ती का रक्तिका होता है, रस्सी का रज्जु या रश्मि दोनों कहते हैं, रहट का अरघट्ट होता है, रहट से पानी निकाला जाता था पहले के जमाने में, तो इसको अरघट्ट कहा जाता है। राग का छार होता है, राजपूत का राजपुत्र होता है, रात का रात्रि, रानी का रागी होता है, रास का राशि होता है, रीठा का अरिष्ट या रिष्ट होता है, अरिष्ट कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद रीता, रीता मतलब रिक्त, रीता मतलब खाली। इसके बाद नेक्स्ट नीचे रीस, रीस मतलब ईर्ष्या, रूठा मतलब रुष्ट, यहाँ आप देख लीजिए इधर वाला तद्भव है, इधर वाला तत्सम है। रूख मतलब वृक्ष, रुख होता है, कहते हैं ना पेड़ और रुख वहां पर नहीं है, तो रुख जो है ये असल में दरख्त यानी वृक्ष का पर्यायवाची है। इसके बाद रैन का रजनी होता है, रोआ का रोम होता है, रुग्ण का रोगी होता है, राखी का रक्षिका होता है और रोना का रोदन होता है। यहाँ तक हमने र को कंप्लीट किया है, अभी ल बचा हुआ है। तो ल से लोन आप देख रहे हैं पहले यहाँ पे, लोन मतलब नमक, वो लोन लेने वाला लोन नहीं कि आपने कर्जा ले रखा है वो वाला नहीं, ये लोन जो है नमक वाला लोन है, तो इसका लवण हो जाएगा। लीलार, लीलार कहते हैं, लीलार पर लिखी हुई लकीरें, तो वो ललाट होता है असल में। और लाख का लक्ष्य होता है, लोभी का लुब्ध होता है, लोहार का लौहकार या लुहार हम लोग कहते हैं, लौहकार होता है असल में। लौंग का लवंग होता है, लोहा का लौह होता है, लोथ का लोष्ट होता है, लोथ मतलब शरीर, लोयन का लोचन होता है अर्थात नेत्र, लेई का लेपिका होता है, लेई क्या होती है वो बताने की आवश्यकता नहीं है। और देखिए इसके बाद लंगड़ा का आप देख रहे हैं लंग होता है, लंगोटा का लिंगपट्ट होता है। इसके बाद आप लकड़ी देख रहे हैं, लगुड़ होता है इसका, लकड़ी का जो तत्सम है वो लखपति को देख लीजिए तो लखपति का लक्षपति हो जाएगा, लगना का लगन हो जाएगा, लटकना का लटन हो जाएगा, सिंगार का श्रृंगार है ही है। तो पहले इसमें ल वाला कंप्लीट कर लेते हैं। देखिए लटकना का क्या हो गया, लटन हो गया, लटन यहाँ पे क्या है, तत्सम है और ये तद्भव है। अभी ल वाला कंप्लीट नहीं हुआ था, ल वाले कुछ यहाँ पर शेष हैं, उनको देख के तब चलते हैं। तो लच्छा का हो गया लवगुच्छ, ठीक है, लच्छेदार चीज है तो लवगुच्छ है उसका। और इसके बाद लटका, लड़का है तो इसका लड़का हो जाएगा, ड होगा न कि ड। इसके बाद लड़ना का रणन हो जाएगा, लड़ने का जो तत्सम होता है वो रणन होता है। लीख का लिक्षा हो जाएगा, लिपटने का लिप्त हो जाएगा, लाठी का लगुड़ यष्टि हो जाएगा। लकड़ी को लगुड़ कहा गया तो उसी से बनने वाली ये डंडिका है तो इसको लगुड़ यष्टि कहा जाता है। यष्टि मतलब होता है डंडी, मतलब डंडा। इसके बाद लाज का होता है लज्जा, लहसुन का हो गया लशुन, लहसुन जो है वो तद्भव है, उसका हो गया लशुन। उसके बाद लाख का लाक्षा और लक्ष्मी का लक्ष्मी, ठीक, ये तत्सम हो गया। इसके बाद लक्षण का लक्षण, लहू का रक्त, लोग का लोक और लोढ़ा का लोष्ठ। अब लोढ़ा क्या होता है? तो सिल लोढ़ा, जो मिक्सर ग्राइंडर नहीं आया था तो उस जमाने में सिल लोढ़ा होता था किसी चीज को पीसने के लिए। सिल जो होती थी वो पत्थर का एक बड़ा टुकड़ा, चौकोर टुकड़ा होता था और उस पर ऐसे खांचे खोदे जाते थे ताकि वो उबड़ खाबड़ रहे, वहां पे फ्रिक्शनल फोर्स अप्लाई हो, यानी घर्षण बल लगे। और उसके साथ एक उसका छोटा बिरादरी होती थी, ऐसे पट्टेदार पत्थर का टुकड़ा होता था, उसको लोढ़ा कहा जाता था, जो कि आयताकार और थोड़ा गोलाकार, मतलब गोल आकृति लिए होता था। और उसमें भी खांचे बने होते थे, बिल्कुल जैसे सील में बने थे वैसे ही, ताकि दोनों के बीच में जबरदस्त घर्षण पैदा हो और वही घर्षण चीजों को पीसने में काम आता था और उसी पर बहुत अच्छी अच्छी चीजों को पीस लिया जाता था, जैसे कि चटनी हो गई या कोई भी चीज। और बड़ी चीजों को पीसना होता था तो उसके लिए चक्की होती थी, जैसे गेहूं वगैरह पीसना है तो उसके लिए चक्की होती थी, वो भी पत्थर की बनी होती थी, उसमें भी सेम प्रोसेस होता था। तो ये चीजें थी, पहले का समय था, अभी तो मशीन ईजाद हो गई। इसके बाद आगे चलते व से देखिएगा तो व से यहाँ अगर आप देखें तो वात है, वात का बयार यानी हवा, वह का असव हो गया, विछोह का विक्षोभ हो गया। श से देखें तो यहाँ तीन ही है, शिष्य का शिष्य हो गया, शक्कर का शर्करा होता है और शीशम का शिंशपा होता है। शीशम एक वृक्ष होता है, इसकी लकड़ी इमारती लकड़ी कही जाती है, बड़ी मजबूत होती है। साण का शंड होता है, ठीक, सेठ का श्रेष्ठी होता है, सेज का शैया होता है, सेमल का शालमली होता है, सिंगार का श्रृंगार होता है और उससे भी शुद्ध अगर आपको देखना है तो ये शुद्ध होता है श्रृंगार, श्रृंगार, ठीक, ये वाला, ये श्र नहीं होता है असल में, बड़ा वाला श होता है। इसके बाद सुहाग, सुहाग का सौभाग्य होता है, साईं का स्वामी होता है, ठीक है। इसके बाद साखी का साक्षी होता है, साथी का सार्थ होता है, सन्यासी का ऐसे लिखा जाता है, इसकी वर्तनी ही गलत है, मतलब ऊपर बिंदी रहती है ना, ये सही दिया है। और उसके बाद साईं का स्वामी फिर से रिपीट कर गया है, ससुर का श्वसुर होता है, ससुराल का ससुरालय होता है, श्वसुरालय मतलब श्वसुर के रहने का घर, उनका घर। और उसके बाद साहित्यक, साहित्यिक का साहित्यिक होता है। साढ़ू का देख लीजिए तो श्याली बाट होता है, ये आपने पीछे भी देखा था। सियार का श्रृंगाल होता है, सराध का श्राद्ध होता है, सोने का स्वर्ण होता है और साढ़े का सार्ध होता है। साग का शाक होता है, सौत का सपत्नी होती है, मतलब सौत क्या होती है, दूसरी पत्नी, एक पत्नी के जीते दूसरी ले आए तो वो सौत हो गई। उसके बाद सुई का सूची होता है, सूची का होता है, सवा का सपाद हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद सपना, सपने का स्वप्न हो गया, सांप का सर्प हो गया, सोनार का स्वर्णकार हो गया। सत्तू जो होता है मतलब अनाज को पीसकर उसका महीन आटा भूंज कर तैयार किया जाता है, पहले अनाज को भूना जाता है और तब पिसवाया जाता है तो वो सत्तू बनता है, वो आटा नहीं होता है। और उसको पानी में डायरेक्टली घोल कर खाया जाता है, वो पाच्य होता है, मतलब चूंकि भूना गया रहता है तो वो नुकसान नहीं करता है। और कच्चा आटा अगर आप घोल कर खा लेंगे तो पेचिस पड़ जाएगी, आप डिसेंट्री के शिकार हो जाएंगे। लेकिन सत्तू में ऐसा नहीं होता, तो वो भूनी गई तासीर होती है।
तो चने का आटा हो या कोई भी गेहूँ का आटा हो, उसको पीस कर भून कर मतलब पहले भूनते हैं फिर पीसते हैं और उसके बाद फिर घोल कर पीते हैं। तो ये हो गया, ये सत्तू हो गया, सत्तू इसको कहा जाता है। सगा का स्वक होता है, सगा का स्वक होता है, वही चीज़ है, दो बार रिपीट कर गया है। संसारिक का सांसारिक होता है, सलाई का शलाका होता है, ठीक, सणसी का संदेशी का होता है। सणसी जो होती है ना किसी चीज़ को उतारने के लिए, जो बिना कड़े वाली चीज़ होती है, मतलब उसमें उतारने के लिए हैंडल नहीं होता है, तो उसमें सणसी से उतारा जाता है। उसके बाद और अभी दांत निकालने के लिए जो डॉक्टर दांत का इस्तेमाल करता है औजार, वो भी सणसी ही होती है, छोटे आकार की होती है। संभल का सफल होता है, सबद का शब्द होता है, थन का स्तन होता है, सकना का शक्यता होता है और सच का सत्य होता है, ठीक, सतसई का शब्द सती होता है, सप्तशती, ठीक है, सप्त मतलब होता है सात और शती मतलब, सप्त मतलब क्या होता है सात और शती मतलब सौ, तो सात सौ, सप्तशती का मतलब क्या होता है सात सौ, ऐसी चीज जिसमें कि सात सौ चीजें हों, जैसे दुर्गा सप्तशती, तो उसमें सात सौ पद हैं, इसलिए उसको सप्तशती कहा गया। ऐसे ही बिहारी सतसई यानी उसमें सात सौ पद हैं। फिलहाल सतहत्तर का सप्त सप्त सप्तति होता है। इसके अलावा सताना का संतापन होता है, संत का सत्व होता है और सत्ताईस का, ये गिनतियां तो बहुत आराम से आप कर सकते हैं, मतलब विंशति, त्रिंशति, दश और इसी प्रकार से आप चत्वारिंशति, पंचाशत, इस प्रकार से षष्ठी, अष्टाशीति, मतलब अशीति, ये सब चीजें आप याद रखेंगे ना, नवति, तो ये जो लास्ट वाले हैं, कहने का मतलब बीस, तीस, चालीस, पचास, इनका उच्चारण अगर आप अच्छे से याद रखें तो बहुत आराम से आप बाकी गिनतियों को कर सकते हैं। जैसे उसमें सप्त, अष्ट, ये सब जोड़ लीजिए। आपको करना यह है कि एक से लेकर नौ तक की जो संस्कृत की गिनती है उसको याद कर लीजिए, ठीक है। और उसके बाद जो दस के अंक वाले हैं, जैसे कि दस को संस्कृत में क्या कहते हैं, दश कहते हैं या दशम कहते हैं, तो वो वाला आप याद रखें। बीस को क्या कहते हैं, विंशति कहते हैं। तीस को क्या कहते हैं, त्रिंशति कहते हैं। बस इतना अगर आप याद कर लेते हैं ना सौ तक, तो आपका काम आराम से हो जाएगा। उसके बाद आप ये जो एक से नौ तक के नंबर है उसको इसमें जोड़ जोड़ के अपना बनाते रहेंगे। तो वही दिया हुआ है, सप्त और विंशति को जोड़ दिया, सप्तविंशति यानी सत्ताईस हो गया। ऐसे ही बहुत सारे हैं, जैसे सत्तावन आप देख रहे हैं तो सत्तावन में पंचाशत होता है पचास और सप्त मतलब होता है सात, तो सात में पचास जोड़ दिया सत्तावन हो गया। सत्तासी में अशीति होता है अस्सी, मतलब यहाँ पे अशीति जो शब्द है या अशीति होता है या अशीति आप कह सकते हैं, ये अस्सी को कहा जाता है, ठीक। अब इसमें आपने सप्त जोड़ दिया तो सप्ताशीति यानी सत्तासी हो गया। वैसे ही सत्रह है तो दस मतलब होता है दस, ठीक, इसका मतलब होता है टेन और सप्त मतलब सात, तो दस में सात जोड़ा सत्रह हो गया। सुई को सूचिका कहा जाता है, शून्य को शून्य कहा जाता है, शनिचर शनैश्चर होता है, ठीक। यहाँ तक स से हमने देख लिया। और भी है सपूत से सुपुत्र। इसके बाद ऊपर चलते हैं, यहाँ से देखिए समझ, समझ का संबुद्धि, समेटना का समावर्तन, सयाना का संज्ञान, सरसों का सरसब, सलोना का सलावण्य और सहीजन का शोभांजन। ड्रम स्टिक जो होती है उसको सहीजन कहा जाता है, सहजन। बिहार सरकार आजकल ड्रम स्टिक पे काफी ज्यादा जोर दे रही है क्योंकि ये पोषक तत्वों से भरपूर होता है और इसकी कृषि को बढ़ावा दिया जा रहा है और काफी इसको कम रख रखाव की आवश्यकता होती है। इसका एक आप कलम ले आके ऐसे गाड़ दीजिए और पेड़ तैयार हो जाएगा, फिर बहुत ज़्यादा फलेगा, इतना फलेगा कि आप खाते खाते तंग आ जाएंगे, ठीक। तो ये व्यवसायिक उद्देश्य से उगाया गया है। तो ड्रम स्टिक है, इसको कहा जाता है सहीजन और इसका होता है शोभांजन। सहेली का सहेलनी होता है, सांकल का श्रृंखला होता है और सांकल का अर्गला होता है, ठीक है। श्रृंखला से बेहतर, श्रृंखला तो जंजीर को कहा जाता है, इसका आप याद रखिएगा अर्गला होता है, सांकल का अर्गला होता है, लिखा ऐसे जाता है अर्गला, कील कवच अर्गला आप पढ़ते हैं तो वो अर्गला है। इसके बाद सांचा का सच्चक होता है, ठीक। साँझ का संध्या, यहाँ आप देख ही रहे हैं, सांवला का श्यामल, सांस का श्वास, साझा का सांस। इसके बाद साठ का षष्ठी, साड़ी का शाटी, शाटी का भी कहते हैं, सात का सप्त, सातवां का सप्तम, दसवां को दशम कहते हैं, सातवें को सप्तम कहते हैं, आठवें को अष्टम कहते हैं। और वैसे अगर सिंगल मतलब एक वचन में रहेगा तो सप्त, अष्ट, दश, नव इस प्रकार से इनका उच्चारण किया जाता है। शाला का मतलब साला का श्याल या श्यालक होता है और साली का श्याली होता है। साथ का सार्थ होता है और सास का श्वश्रु होता है। इसके बाद साही का शल्यकी होता है, साही एक जीव होता है जिसके शरीर पर बहुत सारे कांटे होते हैं। इसके बाद सिंघाड़ा का श्रृंगाटक होता है, साहू का शाह होता है, सिख का शिष्य होता है और सिकड़ी का श्रृंखला होता है। इसके बाद देखिए यहाँ पर सफेद का श्वेत होता है, यहाँ आप देख रहे हैं। सिर का शिर होता है, सिल का शिला होता है, यहाँ आपने देखा। और यहाँ देखिए सिंग, सिंग का श्रृंग होता है और इसको शुद्ध लिखा जाता है ऐसे, वर्तनी शुद्धि में आएगा तो आप ऐसे लिखेंगे, ठीक। इसके बाद सीख का शिक्षा हो, शिक्षा होता है, सीख को ही शिक्षा कहा जाता है। सीख के बाद नीचे आप देख रहे हैं सीढ़ी है, तो सीढ़ी का श्रेणी होता है। सीधा का सिद्ध होता है, सीला का शीतल होता है। शीस का आप देखें तो शीर्ष होता है, ये क्रम से चल रहा है। और इसके बाद पेज पलट देते हैं, यहाँ आप देख रहे हैं सुअर, सुअर का क्या होता है, शूकर होता है, सुआ का शुक होता है, सुघड़ का सुघट्ट होता है, सुथरा का सुस्थिर होता है, सुन का शृण होता है, सुनार का स्वर्णकार होता है, सुन्न का शून्य होता है, सूंड का शुंड होता है, तुंड भी कहते हैं, और सूखा का शुष्क होता है, सूत का सूत्र होता है। इसके बाद हुलास का उल्लास होता है, हरड़ का हरितकी होता है, एक पदार्थ होता है और ये कब्ज में यूज किया जाता है। इसके बाद हरा का हरित होता है, हल्का का लघुक होता है, हाथ का हस्त होता है, हिरण का हरिण होता है, हिय का हृदय होता है, हिलना का हिलन होता है और हींग का हिंगू होता है, हीरा का हीरक होता है। यहाँ तक हमने देखा, अभी नीचे शेष है तो सूना से देख लेते हैं। यहाँ देखिए सूना का होता है शून्य, सूरज का होता है सूर्य, सेम का शिम्बा। सेम क्या होती है, ये एक फलीदार सब्जी होती है जिसको कि दलहन में हम लोग यूज करते हैं, मटर के जैसी इसमें फलियां होती हैं और लता वाली होती है। इसके बाद सैंतालीस को सप्त चत्वारिंशत कहा जाता है, क्योंकि चत्वारिंशत मतलब चालीस, उसमें सात जोड़ दिया सैंतालीस हो गया। अब गिनतियां उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। इसके बाद सैंतीस त्रिंशत, त्रिंशत मतलब तीस और सप्त मतलब सात, तो सप्त त्रिंशत यानी सैंतीस। इसके बाद सोंठ का शुंठी या सुष्ठी दोनों हो सकता है, सोंध का सुगंध होता है, सारथी का सारथी होता है, सारथी होता है याद रखिएगा, सोता का स्रोत होता है, सोलह का खोडश होता है या षोडश आप कहिए, सौंप का समर्प्य होता है और सौ का शत होता है। यहाँ होठ का ओष्ठ होता है, हेठी का अध स्थिति होता है, हेठी मतलब गिरावट या अपमान, तो उसका हो जाएगा अध स्थिति। इसके बाद खटमल का खट्टामल होता है या खटवा कीट आप कहें तो ज्यादा सही है। खट्टामल ये सुनने में थोड़ा विचित्र लग रहा है, खटवा कीट होता है जो खटिया में कीड़े रहते हैं, मतलब सोएंगे आप तो वो खटमल रसिया होते हैं, मतलब बड़े रसिक होते हैं, वो निकल कर आपको परेशान करना, मतलब आपके साथ मजाक करना शुरू करेंगे और आपसे ब्लड डोनेट करवाएंगे, ठीक वैसे ही जैसे मच्छर। ठीक, यहाँ तक आपने देखा। अभी कुछ शेष है इसमें, तो शेष यहाँ नीचे है, देखिए सोलह के नीचे सौंप है, सौंप आप देख रहे हैं यहाँ पे। समर पे इसका होता है, सौ का शत होता है, सौरी का प्रसूति गृह होता है, सरक का स्वर्ग होता है, सरबस का सर्वस्व होता है, सबद का शब्द होता है, संझा का संध्या होता है, सुमिरन का स्मरण होता है, सुमिरन को स्मरण कहा जाता है, सगुन का सगुन होता है और सजन का स्वजन होता है। सजन का स्वजन जो शुद्ध है वो तत्सम के तौर पे हम इस्तेमाल करते हैं। सुमिरन कहते हैं ना, प्रभु का सुमिरन करना चाहिए, दुख में सब सुमिरन करे, सुख में भजे न कोई, इस प्रकार से बोला जाता है ना, कबीरदास का दोहा है, तो वहां सुमिरन मतलब स्मरण। इसके बाद नीचे देखिए ह से, तो ह से यहाँ पे हड्डी है, यहाँ आप देख रहे हैं हड्डी का हड्ड या अस्थि दोनों होता है, हाथी का हस्ती होता है, हिनहिनाना का वेरण और हेषण दोनों होता है, हल्दी का हल्दी को हल्दी भी कहा जाता है, हरिद्रा और हंसी का हास्य। ये देखा आपने। अभी यहाँ पे साइड में कुछ दे रखा था, ये कुछ बताया गया है, थोड़ा सा बारीक अंतर है, ध्यान से समझिएगा। देखिए छाता का जो तत्सम है वो छत्र या छत्रक होता है, दोनों सही है। छत का भी तत्सम जो है वो छत्र होता है। मिलते जुलते जो तत्सम शब्द होते हैं वो हो सकता है वहां लोग कंफ्यूज हो, तो यहाँ ध्यान देना है। छाता का तत्सम जो है वो भी छत्र या छत्रक होता है और छत का जो तत्सम है वो भी छत्र होता है। अब यहाँ पे छाया जो है इसका तत्सम क्या होता है? छाया खुद तत्सम है। छाया शब्द अगर आए और पूछा जाए कि ये क्या है तो ये तत्सम शब्द है और इसका तद्भव होता है। तद्भव क्या है? छाह या छांव। याद रखिएगा छाह या छांव लिखा है तो ये इसका जो तत्सम रूप है वो छाया हो जाएगा। छाया जो है वो अपने आप में तत्सम है, लेकिन छाता का अगर तत्सम पूछेगा तो भी छत्र होगा, छत का अगर तत्सम पूछेगा तो भी छत्र होगा। इस प्रकार से आप ध्यान दीजिएगा। यहां तक हमने देखा। इसके बाद अब इसमें देख लेते हैं तो आंवला का आमलक, आंख का अंक, ये आपने देखा था वही चीजें हैं, थोड़ा सा इसमें सुधार के बताया गया है। बेस का वेश, अष्टकेली या अटखेली का अष्टक्रीड़ा हो गया, खजूर का खरजूर हो गया, गागर का गरगर हो गया, बारात का वरयात्रा हो गया, बालू का बालुका हो गया, जान का ज्ञान हो गया, सितार का सप्ततार, उसमें सात तार होते हैं तो इसलिए सप्ततार, सिंह का शार्दूल होता है, ठीक है। और यहाँ आप देखिए नीचे दिया है होली, तो होली का होलिका होता है, यहाँ आप देख लीजिए। और सुग्गा का शुक होता है, सोहन का शोभन होता है, सनक का शंख होता है, सूरता का शौर्य होता है, सजाना का सज्जापन होता है, रमन का रमण होता है, मतलब रमना का रमण होता है, रचना का रचन होता है, रंभाना का रंभण होता है, रंगना का रंजन होता है, यो या ज्यो है तो यदा या एवं हो सकता है, युगल का युग्म हो जाएगा, ऐसे हमने देखना। और युक्त का आप देखें तो युत होता है, याम का यामी होता है, यहाँ पर यादव का यदुवंशी हो जाएगा, या का वाह हो जाएगा, सलाक का शलाका हो जाएगा, शबरी का शबरी हो जाएगा, शबर का शबर हो जाएगा, मौली का मस्तक या सिर हो जाएगा, लोमशा का लोमड़ी, मोड़ना का मोटन हो जाएगा, ठीक, मोटन। और मोची का मोचिन अर्थात छुड़ाने वाला, यहाँ पे वो जूते सिलने वाला मोची नहीं, मोची जैसे कि किसी चीज से मोचन आपका करने वाला, आपको मुक्त करने वाला, जैसे हनुमान जी को संकट मोचन कहा जाता है, अर्थात वो संकट से आपको उबारने वाले हैं, वो संकट मोची हैं।
मतलब संकट का मोचन करने वाले हैं, उसको निवारण करके उससे आपको छुड़ा कर ले आने वाले, बचाने वाले। ठीक तो यहाँ मोची मतलब बचाने वाला या छुड़ाने वाला। इसके बाद लूटने का लुट हो जाएगा। लूटने का क्या होगा? लुट हो जाएगा। अब इसके बाद आगे चलते हैं तो यहाँ लूक है, लूक का उल्का होता है, लालच का लालसा होता है, मामा का मातुल हो जाएगा, माना का मान्य हो जाएगा और मोर का मुकुट हो जाएगा। ये है, अभी कुछ बचे हैं। तो मदमाता का मदमत्त हो जाएगा, रूप का रूप्य हो जाएगा, रुखाई का रुक्षता है, फेर का प्रेरण है, फेर का प्रेरण है, भेदी जो है वो तद्भव है और उसका तत्सम भेदिन हो जाएगा, मुंदरी का मुद्रिका हो जाएगा, मीठा का मिष्ट होता है, मिष्ट नहीं होता, ट रहेगा, ठ नहीं रहेगा, याद रखिएगा, बेईमान का अनार्जव होता है, भाला का भल्ल होता है, भात का ओदन होता है मतलब चावल, और बीघा का विग्रह आपने पढ़ा ही था, भविष्य का भविष्यत होता है, त में ऐसे हलंत लगता है नीचे, मतलब जहां शब्द का पूर्ण उच्चारण, अक्षर का पूर्ण उच्चारण नहीं होता है वहां हलंत लगाते हैं। इसके बाद बिल का विवर होता है, बिल मतलब छिद्र, तो विवर, कृष्ण विवर आप पढ़ते हैं ना, ब्लैक होल को कहा जाता है, तो वो काला बिल ही तो होता है, छेद। इसके बाद बौर का बेली या बातुल या मंजरी, ये तीनों हो सकता है, सही है। और उसके बाद बिजली का विद्युत आप जानते हैं, बोहनी का बोधन हो जाएगा, निहंग यानी एकाकी, इसका निसंग हो जाएगा, मतलब जिसके साथ कोई संग साथ ना हो वो निसंग हो गया। इसके बाद नरसों का अन्य परश्व, परसों के बाद आता है नरसों, तो उसको अन्य परश्व कहते हैं, परश्व जो है वो परसों का हो गया तत्सम। इसके बाद पाठा जो है ये पुष्ट को कहा जाता है, मतलब मजबूत। पांच जो है ये पांचा कहा जाता है पंच को। धन्ना सिंह या धन्ना सेठ जो है ये धनश्रेष्ठी का हो जाएगा, मतलब धनश्रेष्ठ इसका तत्सम है। और पीतल का हो गया पित्तल, ठीक। और देखिए पीतल के बाद परनाला है तो इसका प्रणाल हो गया, द्वार का द्वार हो गया, दास का किंकर होता है, टाट का तंतु होता है, झोटा का जूट होता है, ठीक, बटोही का वट्टबोही भी हो सकता है, फुड़िया का पंसिका होता है, फांक का फलक होता है, फांसी का पाशिका, फहराने का प्रसारण, जनवासा का जड़वासा होता है और तांबा का ताम्र होता है, तपना का तप्त होता है। इस प्रकार से आप देख रहे हैं। और ढिढोरा का डिंडिम होता है, ढिढोरा पिटवा दो, डिंडिम पिटवा दो। तीन कूट का त्रिकूट होता है, तिल्ली का तिल होता है, कहते हैं ना तिल्ली का तेल, तो तिल का तेल। और तिपाई का त्रिपाद होता है, तिपाई जो है वो एक स्टूल नुमा बैठने का जगह होता है, बैठने का फर्नीचर होता है, उसको त्रिपाद कहा जाता है, ट्राईपॉड आप अंग्रेजी में कहते हैं। तो यहाँ तक हमने तद्भव तत्सम कंप्लीट किया है। थोड़ा सा व्यवहारिक होकर सोचेंगे तो बहुत सारे शब्दों के अर्थ तो वैसे ही निकल आएंगे, ठीक है। और अभी जो वर्तनी शुद्धि वाला है वो बचा हुआ है, तो उसका भी वीडियो आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा, लेकिन पहले इसको पूरा देख डालिए और इससे भी पहले जो विशेषण और विशेष्य वाला है उसको एक बार जरूर देखिएगा, ठीक है। और तब तक के लिए नमस्कार।